जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग एसएससी सीजीएल और एसएससी जीडी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए एसएससी के एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाले स्टैटिक जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। साथ ही साथ इन प्रश्नों से जुड़े संभावित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो एसएससी सीजीएल और एसएससी जीडी के एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक संख्या में बच्चे क्लास में उपस्थित होकर क्लास का लाभ उठा सकें। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप क्लास में सारे सवालों के आंसर अवश्य क्या करें। तो फटाफट से क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए। आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सारे सेलेक्टेड प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? आंसर करेंगे इनमें से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो इधर आप देख रहे हैं पत्रिका का नाम लिखा हुआ है और इस साइड संपादक का नाम है, ठीक है। तो आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित है। अगर हम लोग अल हिलाल पत्रिका का बारे में के बारे में बात करें तो अल हिलाल पत्रिका का संपादन किसने किया था? तो याद रखना है अल हिलाल पत्रिका का संपादन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किया था। तो ये आंसर जो है बिल्कुल सही है। अल हिलाल पत्रिका का संपादन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा किया गया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही सुमेलित है। अगला अगर यहाँ पे पूछे, ध्यान दीजिएगा, अगर पूछे कि यंग इंडिया पत्रिका का संपादन किसने किया था तो गांधी जी। यंग इंडिया पत्रिका का संपादन किसने किया था तो गांधी जी ने यंग इंडिया पत्रिका का संपादन किया था। अगर पूछे कॉमनवेल्थ पत्रिका का संपादन किसने किया था तो Annie Besant, Annie Besant, Annie Besant ने कॉमनवेल्थ पत्रिका का संपादन किसने किया था? तो याद रखेंगे कॉमनवेल्थ पत्रिका का संपादन एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। अगला सवाल पूछेगा कॉमरेड, कॉमरेड पत्रिका का संपादन किसने किया था? मोहम्मद अली ने। मोहम्मद ठीक है, मोहम्मद अली। समझ में आ गया? तो ये चारों आपको याद रखना है कि अल हिलाल पत्रिका का संपादन मौलाना अबुल कलाम आजाद जी के द्वारा किया गया था, यंग इंडिया पत्रिका का संपादन महात्मा गांधी ने किया, कॉमनवेल्थ पत्रिका का संपादन एनी बेसेंट ने किया और कॉमरेड पत्रिका का संपादन मोहम्मद अली ने किया था। आंसर ऑप्शन ए सही है। अब यहां से कुछ और इंपॉर्टेंट पत्रिका याद रखेंगे। भारत का पहला समाचार पत्र पूछेगा द बंगाल गजट। आप जानते हैं भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा है? बंगाल गजट। पूछेगा बंगाल गजट कब पब्लिश किया गया था, कहां से पब्लिश किया गया था? तो बंगाल गजट कलकत्ता से पब्लिश किया गया था, याद रखेंगे। भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट कलकत्ता से पब्लिश किया गया था, याद रखना है कब? 1780 में। ठीक है, तो भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट 1780 में कलकत्ता से पब्लिश किया गया था जेम्स अगस्त हिक्की के द्वारा। ठीक है, तो भारत का पहला समाचार पत्र बंगाल गजट कलकत्ता से पब्लिश हुआ था 1780 में जेम्स अगस्त हिक्की के द्वारा, याद रखेंगे। अगर पूछेगा हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र उद्दंड मार्तंड, याद रखेंगे हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र का नाम क्या है? उद्दंड मार्तंड। ठीक है, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र उद्दंड मार्तंड, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र उद्दंड मार्तंड 1826 ईस्वी में कलकत्ता से पब्लिश किया गया था, 1826 में कलकत्ता से। तो अगर आपसे पूछेगा कि हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र का नाम, तो हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र उद्दंड मार्तंड 1826 ईस्वी में कलकत्ता से प्रकाशित किया गया था, पंडित जुगल किशोर जी के द्वारा उद्दंड मार्तंड की स्थापना की गई थी। तो उद्दंड मार्तंड के संस्थापक कौन थे? पंडित जुगल किशोर, याद रखिएगा। अगला पूछ सकता है सोम प्रकाश पत्रिका का संपादन किसने किया था? सोम प्रकाश, तो आप जानते हैं कि सोम प्रकाश पत्रिका का संपादन बंगला भाषा में ईश्वरचंद्र विद्यासागर जी के द्वारा किया गया था। ठीक है, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, तो याद रखेंगे ईश्वरचंद्र विद्यासागर जी के द्वारा। ठीक है, तो सोम प्रकाश पत्रिका का संपादन ईश्वरचंद्र विद्यासागर जी के द्वारा किया गया था, किस भाषा में? तो बंगला भाषा में। अगला सवाल पूछेगा केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन किसने किया? तो आप जानते हैं केसरी और मराठा केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा किया गया। केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा किया गया। केसरी जो है मराठी भाषा में पब्लिश किया गया था, केसरी मराठी भाषा में, तो याद रखना है केसरी पत्रिका का संपादन मराठी भाषा में, केसरी पत्रिका का संपादन मराठी भाषा में और मराठा पत्रिका का संपादन अंग्रेजी में, मराठा पत्रिका का संपादन अंग्रेजी में। ठीक है, तो केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन किसने किया? तो याद रखना है बाल गंगाधर तिलक ने केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन किया था। केसरी पत्रिका का संपादन मराठा मराठी भाषा में और मराठा पत्रिका का संपादन अंग्रेजी भाषा में किया गया। अगर आपसे पूछे गांधी जी के द्वारा कौन कौन सा पत्रिका संपादित किया गया, तो एक तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है नवजीवन। नवजीवन पत्रिका का संपादन किसने किया? महात्मा गांधी। नवजीवन पत्रिका का संपादन किया किसने? महात्मा गांधी। यंग इंडिया पत्रिका का संपादन किसने किया? यंग इंडिया अगर पूछेगा तो यंग इंडिया पत्रिका का संपादन किसने किया? महात्मा गांधी। ठीक है, ये दोनों याद रखना है। इसके अलावा इंडियन ओपिनियन, अफ्रीका में इंडियन ओपिनियन पत्रिका का संपादन किसने किया? महात्मा गांधी। हरिजन पत्रिका का संपादन किसने किया? महात्मा गांधी। तो यंग इंडिया, नवजीवन, हरिजन और इंडियन ओपिनियन नामक पत्रिका का संपादन महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया, याद रखेंगे। एनी बेसेंट भी इंपॉर्टेंट है, पूछेगा एनी बेसेंट के द्वारा कौन कौन सा पत्रिका का संपादन किया गया, तो एक तो कॉमनवील याद रखना है, कॉमनवील, ठीक है, कॉमनवील, कॉमनवील पत्रिका का संपादन किसने किया, तो याद रखना एनी बेसेंट। इसके अलावा पूछेगा कॉमनवील का एक और पत्रिका है जो कि बहुत पूछा जाता है, तो कमेंट कर दीजिएगा। एक तो कॉमनवील याद रखना है, कॉमनवील पत्रिका का संपादन किसने किया, एनी बेसेंट जी ने कॉमनवील पत्रिका का संपादन किया था। और अगर पूछे न्यू इंडिया पत्रिका का संपादन किसने किया, न्यू इंडिया, तो कॉमनवील और न्यू इंडिया पत्रिका का संपादन एनी बेसेंट ने किया था। समझ में आया? तो कॉमनवील और न्यू इंडिया पत्रिका का संपादन एनी बेसेंट ने किया था। तो यहाँ आपका सही आंसर हो जाएगा कौन सा युग्म सुमेलित है, ऑप्शन ए मौलाना अबुल कलाम आजाद जी के द्वारा अल हिलाल पत्रिका का संपादन किया गया था। क्लास को फटाफट शेयर करेंगे, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम एवं द्वितीय सत्याग्रही के जोड़ों का चयन करें। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह के पहले और दूसरे सत्याग्रही का नाम आपको बताना है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे कि व्यक्तिगत सत्याग्रह का पहला और दूसरा सत्याग्रही कौन-कौन थे। आपको पता होगा व्यक्तिगत सत्याग्रह कब शुरू किया गया था। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह याद रखना है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह कब शुरू किया गया था और कहां से। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया गया था पवनार आश्रम से। कहां से? पवनार आश्रम से। याद रखेंगे व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत पवनार आश्रम से की गई थी। व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत पवनार आश्रम से की गई थी। कब किया गया था? तो 17 अक्टूबर 1940, 17 अक्टूबर 1940 को, ठीक है, 17 अक्टूबर 1940 को। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है। पवनार आश्रम से पवनार आश्रम से याद रखना है, व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत 17 अक्टूबर 1940 को की गई थी। इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है। और पूछेगा पहला सत्याग्रही किसको चुना गया था, तो विनोबा भावे को पहला सत्याग्रही चुना गया था और जवाहरलाल नेहरू को दूसरा सत्याग्रही चुना गया था। आंसर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, समझ में आया। तो याद रखना है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत 17 अक्टूबर 1940 ईस्वी को की गई थी। व्यक्तिगत सत्याग्रह का मुख्य उद्देश्य था कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय जनता ब्रिटिश सरकार के साथ नहीं है, यह दिखाना था। और, और याद रखिएगा कि व्यक्तिगत सत्याग्रह पवनार आश्रम व्यक्तिगत सत्याग्रह पवनार आश्रम महाराष्ट्र से शुरू किया गया था। 17 अक्टूबर 1940 को विनोबा भावे पहले सत्याग्रही बने थे, जवाहरलाल नेहरू को दूसरा सत्याग्रही चुना गया था। आंसर हो जाएगा, ठीक है। और व्यक्तिगत सत्याग्रह का विचारधारा किसका था? महात्मा गांधी जी का, याद रखेंगे, ठीक है, समझ में आया। Answer option B. स्थापना के 50 वर्ष पूरे होने पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास लिखने वाले आधिकारिक इतिहासकार कौन थे? ठीक है, तो आप जानते हैं, आपसे पूछा गया है इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी आईएनसी की स्थापना के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में कौन से ऐसे लेखक हैं जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास लिखा है? Option A C Rajagopalachari, option B Sardar Patel, option C Mahatma Gandhi, option D Pattabhi Sitaramayya. तो आंसर क्या होगा ये आप बताएंगे।
तो पहला सवाल बनेगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी? तो आप जानते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को की गई थी। और याद रखना है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक थे A O Hume, Allan Octavian Hume ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को की थी। इंपॉर्टेंट है, अगला पूछ सकता है, इस सवाल का आंसर देख लेते हैं। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के स्थापना के 50 वर्ष पूरे होने पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास लिखने वाले आधिकारिक इतिहासकार का नाम आपसे पूछा गया है। तो याद रखना है Pattabhi Sitaramayya, answer option number D. Indian National Congress के 50 वर्ष पूरे होने पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास लिखने वाले आधिकारिक इतिहासकार का नाम क्या है? Pattabhi Sitaramayya, answer option number D. अगर आपसे पूछे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे, तो सभी को पता होगा इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? W C Banerjee Indian National Congress के पहले अध्यक्ष थे। इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी में बंबई में हुआ था, याद रखना है, ठीक है। बंबई के कहाँ पे? बंबई के ग्वालियर टैंक स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था अठारह सौ पचासी में, जिसकी अध्यक्षता बदरुद्दीन तैयबजी ने की थी, डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी। अगला सवाल पूछेगा कि भारतीय राष्ट्रीय संघ का, अगला पूछेगा इसे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पुराना नाम क्या था, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पुराना नाम क्या था? तो याद रखना है प्रारंभ में इसका नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ, ठीक है। इसका पुराना नाम क्या था या प्रारंभ में इसका नाम क्या था? भारतीय राष्ट्रीय संघ, याद रखना है भारतीय राष्ट्रीय संघ। लेकिन दादा भाई, भारतीय राष्ट्रीय संघ इसका नाम था, लेकिन दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी के रिक्वेस्ट पे या दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर, ठीक है, याद रखना है दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर भारतीय राष्ट्रीय संघ का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किया गया, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पुराना नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ, भारतीय राष्ट्रीय संघ का नाम दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया, याद रखिएगा। और अगर पूछे आपसे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयबजी, अठारह सौ सतासी का मद्रास अधिवेशन। इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूले, अठारह सौ अट्ठासी इलाहाबाद अधिवेशन, याद रखेंगे। अगला इंपॉर्टेंट सवाल बनता है उन्नीस सौ पाँच का अधिवेशन बहुत पूछा जाता है। उन्नीस सौ पाँच का बनारस अधिवेशन गोपाल कृष्ण गोखले अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ पाँच के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले थे, याद रखेंगे। उन्नीस सौ छह का कलकत्ता अधिवेशन इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ छह के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी और उन्नीस सौ छह के कलकत्ता अधिवेशन के दौरान दादा भाई नौरोजी ने स्वशासन शब्द का प्रयोग कांग्रेस के मंच से किया था। तो पूछता है कि उन्नीस सौ छह का कलकत्ता अधिवेशन अध्यक्ष कौन? दादा भाई नौरोजी। और स्वशासन शब्द का प्रयोग जो है दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस के मंच से पहली बार किया था उन्नीस सौ छह के कलकत्ता अधिवेशन के दौरान। अगला पूछ सकता है उन्नीस सौ सात का सूरत अधिवेशन। उन्नीस सौ सात के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की थी। उन्नीस सौ सात का सूरत अधिवेशन के दौरान क्या हुआ था? कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ था नरम दल और गरम दल के बीच में, याद रखेंगे। तो 1907 का सूरत अधिवेशन, कांग्रेस का विभाजन, अध्यक्ष रास बिहारी बोस। 1911 का कलकत्ता अधिवेशन इंपॉर्टेंट है। 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार जनगणमन गाया गया। 1911 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता बिशन नारायण धर ने की थी, याद रखेंगे। 1916 का लखनऊ अधिवेशन इंपॉर्टेंट है। 1916 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी। 1916 के लखनऊ अधिवेशन के दौरान नरम दल एवं गरम दल का एकीकरण हुआ था। कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हुआ था 1916 के लखनऊ अधिवेशन के दौरान, याद रखेंगे। तो 1916 का लखनऊ अधिवेशन, अध्यक्ष अंबिकाचरण मजूमदार। 1917 का कलकत्ता अधिवेशन इंपॉर्टेंट है। 1917 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता एनी बेसेंट ने की थी और Annie Besant Indian National Congress की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी 1917 के कानपुर अधिवेशन में। समझ में आया? अगला पूछ सकता है 1924 का बेलगांव अधिवेशन। तो गांधी जी इंडियन नेशनल कांग्रेस के केवल एक बार अध्यक्ष बने, कब? 1924 में। कहाँ? बेलगांव में। बेलगांव कहाँ है? कर्नाटक में। तो याद रखना है महात्मा गांधी इंडियन नेशनल कांग्रेस के एकमात्र बार अध्यक्ष बने 1924 के बेलगांव अधिवेशन में। बेलगांव कर्नाटक में है, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। 1925 का कानपुर अधिवेशन, अध्यक्षता सरोजनी नायडू ने की और याद रखना है सरोजनी नायडू पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की। इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू, 1925 का कानपुर अधिवेशन सरोजनी नायडू, याद रखेंगे। उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, याद रखेंगे। उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई। उन्नीस सौ उनतीस के उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग नेहरू जी के द्वारा की गई। 1931 का कराची अधिवेशन इंपॉर्टेंट है। 1931 के कराची अधिवेशन की अध्यक्षता वल्लभ भाई पटेल ने की थी। 1931 के कराची अधिवेशन की अध्यक्षता वल्लभ भाई पटेल ने की थी और 1931 के कराची अधिवेशन में मूल अधिकार का प्रस्ताव लाया गया था और गांधी इरविन समझौते का अनुमोदन किया गया था। तो 1931 के कराची अधिवेशन की अध्यक्षता वल्लभ भाई पटेल, याद रखेंगे, ठीक है। 1938 के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी, याद रखेंगे, पूछा जाता है। और भारत की आज़ादी के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखना है भारत की आज़ादी के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। भारत की आज़ादी के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी। तो इस सवाल का आंसर समझ में आ गया कि स्थापना के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास लिखने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? पट्टाभी सीतारमैया, ऑप्शन डी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे। निम्न में से कौन एक उग्र विचारधारा के समर्थक माने जाते हैं? आपको बताना है इनमें से कौन एक उग्र विचारधारा के समर्थक माने जाते हैं। Option A Firoz Shah Mehta, option B Gopal Krishna Gokhale, option C Vipin Chandra Pal, option D Dadabhai Naoroji. तो फटाफट इस सवाल का आंसर करेंगे।
तो आपका सही आंसर क्या होगा बताएं, इनमें से कौन उग्र विचारधारा के समर्थक माने जाते हैं? तो उग्र विचारधारा के समर्थक कौन थे? विपिन चंद्र पाल। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, विपिन चंद्र पाल। इसके अलावा लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय आप जानते हैं लाल बाल पाल, यानी लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पॉल, है ना, बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक जी भी उग्र विचारधारा से प्रभावित थे। तो तिलक जी, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पॉल याद रखना उग्र विचारधारा के व्यक्ति थे। इसके अलावा अरविंद घोष भी आप याद रखिएगा, अरविंद घोष, अरविंद घोष। तो ये चार नाम जो है एग्जाम में जनरली पूछा जाता है कि उग्र विचारधारा के प्रमुख लीडर्स कौन कौन थे। तो याद रखना उग्र विचारधारा के समर्थक माने जाते थे कौन कौन? अरविंद घोष, बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बाकी जो ऑप्शन में है फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, ये सब उदारवादी विचारधारा के नेता थे। उदारवादी, समझ में आ रहा है? तो उदारवादी नेता थे। उदारवादी नेता कौन कौन थे? तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो नरमपंथी या उदारवादी कहे जाने वाले नेताओं में दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, फिरोज शाह मेहता, मदन मोहन मालवीय, डब्ल्यू सी बनर्जी आदि प्रमुख थे। समझ में आया? तो उदारवादी नेता ज्यादा थे, जैसे दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, मदन मोहन मालवीय, डब्ल्यू सी बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, ये सब उदारवादी नेता थे, याद रखेंगे। ठीक है, तो यहां आपका आंसर क्या हो जाएगा? उग्र विचारधारा के समर्थक बिपिन चंद्रपाल, ऑप्शन सी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। किस मुगल शासक के काल में मनसब व्यवस्था का क्रमिक विकास हुआ? तो आंसर करेंगे किस मुगल शासक के काल में मनसब व्यवस्था का क्रमिक विकास हुआ? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Shahjahan, option D Aurangzeb. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, अगर आपको आंसर पता है तो आप आंसर करेंगे किस मुगल शासक के काल में मनसब व्यवस्था का क्रमिक विकास हुआ। तो मनसबदारी प्रथा तो आप लोग बहुत सुने ही हैं, अकबर होगा आंसर। तो याद रखना है किस मुगल शासक के काल में मनसब व्यवस्था का क्रमिक विकास हुआ, तो आंसर हो जाएगा अकबर, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आंसर क्या होगा? Akbar, option number A. अब यहां से बहुत सारा सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, जैसे आपसे पूछ सकता है कि हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था, तो याद रखना है हल्दी घाटी का युद्ध 1576 ईस्वी में हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध पूछेगा, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था, तो याद रखिएगा हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 1576 ईस्वी में। ठीक है, पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ था, तो 1556 ईस्वी में अकबर और हेमू की सेना सेना के बीच में पानीपत का युद्ध हुआ था। पानीपत का दूसरा युद्ध पूछेगा, पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ था, तो 1556 ईस्वी में अकबर और हेमू के बीच में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में हुआ था, महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में, याद रखेंगे। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता परीक्षा का आरंभ किस चार्टर अधिनियम के तहत किया गया? तो आपको बताना है सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता परीक्षा का आरंभ किस चार्टर अधिनियम के तहत किया गया? ऑप्शन ए 1860 का चार्टर अधिनियम, ऑप्शन बी अठारह ईस्वी, ऑप्शन सी 1833, ऑप्शन डी 1813। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे कि सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता परीक्षा का आरंभ किस चार्टर अधिनियम के तहत किया गया था? तो सही आंसर होगा अठारह सौ तिरपन का चार्टर अधिनियम। याद रखेंगे सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता परीक्षा का आरंभ अठारह सौ तिरपन के चार्टर अधिनियम के तहत किया गया था। आंसर ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ तिरपन का चार्टर अधिनियम। सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता परीक्षा का आरंभ अठारह सौ तिरपन के चार्टर अधिनियम के तहत किया गया था। आंसर ऑप्शन बी याद रखेंगे। निम्नलिखित यूरोपियनों में से कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आया? ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको बताना है इनमें से कौन कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आया? ऑप्शन ए पुर्तगाली, ऑप्शन बी फ्रांसीसी, ऑप्शन सी अंग्रेज, ऑप्शन डी डच। ठीक है, तो इस सवाल का आंसर करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। तो याद रखना है कि स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में कौन आया? फ्रांसीसी। आंसर क्या हो जाएगा? फ्रांसीसी। ऑप्शन नंबर सॉरी आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी फ्रांसीसी। ठीक है, तो याद रखना है कि स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में कौन आया? तो फ्रांसीसी, ऑप्शन नंबर बी में है। अब यहां से बहुत सारा सवाल आपका एग्जाम में बनेगा। जैसे पूछेगा कि पुर्तगाली जो है सबसे पहले आया था, तो सबसे पहले कौन आए थे? तो चौदह सौ अंठानवे में वास्को डिगामा नामक पुर्तगाली भारत आए थे और कालीकट के बंदरगाह पर वो उतरे थे। और आपको पता होगा कि कालीकट के हिंदू शासक थे जमोरिन, जिन्होंने वास्को डिगामा का स्वागत किया था। तो याद रखेंगे चौदह सौ अंठानवे में वास्को डिगामा कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था, जहां पर कालीकट के शासक जमोरिन ने उनका स्वागत किया था। इंपॉर्टेंट है। पूछेगा भारत में पहला पुर्तगाली वाइसराय कौन था? तो भारत में पहला पुर्तगाली वाइसराय था Francisco de Almeida. Francisco de Almeida Bharat में पहला पुर्तगाली वाइसराय था, जिसने ब्लू वाटर पॉलिसी या शांत जल की नीति शुरू की थी, याद रखेंगे। ठीक है, एक और सवाल बहुत पूछता है कि पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन का विवाह ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स द्वितीय से हुआ था, जिसे बंबई क्षेत्र मिला था दहेज के रूप में, याद रखिएगा। ठीक है, इसके बाद याद रखना है पुर्तगालों के पश्चात डचों का आगमन हुआ। पुर्तगालियों के पश्चात डचों का आगमन हुआ था। डच मूलतः हॉलैंड या वर्तमान नीदरलैंड के निवासी थे। डच, ये इंपॉर्टेंट है, पूछेगा डच कहाँ के निवासी थे? तो डच हॉलैंड या नीदरलैंड के निवासी, डच हॉलैंड या नीदरलैंड के निवासी, डच हॉलैंड या नीदरलैंड के निवासी, डच, हॉलैंड या नीदरलैंड के निवासी, ठीक है, याद रखना है डच, हॉलैंड या नीदरलैंड के निवासी थे, इंपॉर्टेंट है। और अगर पूछेगा कि पहले डच व्यक्ति कौन थे जो भारत आए थे, जैसे हम लोग पढ़े कि पहला पुर्तगाली कौन था जो भारत आया था, वास्को डी गामा, है ना, तो वैसे ही पूछ सकता है कि पहला डच व्यक्ति कौन था जो भारत आया था, तो याद रखिएगा पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में कार्नेलिस डी हाउटमैन, पंद्रह सौ छियानवे में कार्नेलिस डी हाउटमैन नामक एक डच व्यक्ति था जो भारत आया था, ठीक है। तो पुर्तगालियों के पश्चात डचों का आगमन हुआ था, डच वर्तमान नीदरलैंड या फिर हॉलैंड के निवासी थे, याद रखना है, ठीक है। और सबसे लास्ट में कौन आया था, तो फ्रांसीसी। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, फ्रांसीसी ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है, तो बी याद रखिएगा, फ्रांसीसी है ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है, तो आंसर होगा ऑप्शन बी। आधुनिक भारत के निम्नलिखित संस्थाओं एवं संस्थापकों में कौन एक सुमेलित नहीं है, ठीक है, तो आपको बताना है संस्था लिखा हुआ और संस्थापक का नाम लिखा हुआ है, तो कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। Option A the Servants of India Society Gopal Krishna Gokhale, option B the Indian Women's Association Annie Besant, option C Seva Sadan M G Ranade, option D Brahmo Samaj Raja Ram Mohan Roy. तो कौन सा यहाँ पे गलत है ये आपको बताना है। देखिए ध्यान से, इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछे the Servants of Indian the Servants of India Society के संस्थापक कौन है, तो याद रखना है the Servants of India Society के संस्थापक है राजा गोपाल कृष्ण गोखले, बिल्कुल सही है। याद रखना है the Servants of India Society के संस्थापक हैं गोपाल कृष्ण गोखले। और गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष की, यह सवाल पूछा जाता है। तो अगर आपको पता है तो कमेंट कीजिएगा कि सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना कब की गई थी, किसने किया था, तो गोपाल कृष्ण गोखले ने, महाराष्ट्र में किया था इन्होंने उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है। The Servants of Society, the Servants of India Society की स्थापना उन्नीस सौ पाँच में गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। अगला है द इंडियन वीमेन्स एसोसिएशन, बिल्कुल सही, इंडियन वीमेन्स एसोसिएशन की स्थापना एनी बेसेंट के द्वारा की गई थी। याद रखेंगे द इंडियन वीमेन्स एसोसिएशन की स्थापना एनी बेसेंट के द्वारा की गई थी, यह भी सही है। अगला देखिए लिखा है सेवा सदन, सेवा सदन की स्थापना एम जी रानाडे लिखा है जो कि गलत है। सेवा सदन की स्थापना बी एम मालाबारी के द्वारा की गई थी। किनके द्वारा? बी एम मालाबारी, यानी बहराम जी, बहराम जी बहरामजी मालाबारी द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल, इसको याद रखिएगा। पूछ सकता है कि सेवा सदन की स्थापना कब की गई थी? तो सेवा सदन की स्थापना बहरामजी मालाबार द्वारा, बहरामजी मालाबारी द्वारा सेवा सदन की स्थापना की गई थी। तो सेवा सदन की स्थापना कब किया गया था? बंबई में किया गया था अठारह सौ पचासी ईस्वी में। ठीक है, समझ में आया? तो ये भी याद रखना है क्योंकि इसका ईयर भी पूछा जाता है एग्जाम में, तो याद रखेंगे सेवा सदन की स्थापना, ये वाला गलत लिखा था, तो सेवा सदन की स्थापना बहरामजी मालाबारी द्वारा अठारह सौ पचपन, अठारह सौ पचासी ईस्वी में की गई थी। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। समझ में आया? तो सेवा सदन की स्थापना बी एम मालाबारी द्वारा बंबई में अठारह सौ पचासी ईस्वी में। और आप जानते हैं ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय द्वारा अठारह सौ अट्ठाईस में, ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में की थी। तो कौन सा गलत है? Option C. अब यहाँ से और भी सवाल बन सकता है, जैसे रहनुमाई माजदायन सभा की स्थापना किसने की थी? रहनुमाई माजदायन सभा, रहनुमाई माजदायन सभा, तो आप बताएंगे रहनुमाई माजदायन सभा की स्थापना किसने की थी? तो आप जानते हैं रहनुमाई माजदायन सभा की स्थापना दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी। याद रखेंगे रहनुमाई माजदायन सभा की स्थापना दादा भाई नौरोजी के द्वारा, रहनुमाई माजदायन सभा की स्थापना दादा भाई नौरोजी के द्वारा रहनुमाई माजदायन सभा की स्थापना की गई थी। अगला सवाल पूछ सकता है कि संगत सभा की स्थापना किसने की थी? तो केशव चंद्र सेन ने। संगत सेन की स्थापना किसने की थी? संगत सभा, याद रखेंगे संगत सभा की स्थापना किसने की थी? तो केशव चंद्र सेन ने। लिख लीजिएगा कि संगत सभा की स्थापना केशव चंद्र सेन जी के द्वारा की गई थी। अगला पूछ सकता है अभिनव भारत की स्थापना वी डी सावरकर ने अभिनव भारत की स्थापना की थी। याद रखेंगे वी डी सावरकर ने अभिनव भारत की स्थापना की थी। अगला पूछ सकता है विश्व भारती के संस्थापक कौन है? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने विश्व भारती की स्थापना की थी, याद रखेंगे। ठीक है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के संस्थापक कौन है? तो मदन मोहन मालवीय ने उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी। तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के संस्थापक मदन मोहन मालवीय याद रखेंगे। अगर पूछेगा काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन है? काशी विद्यापीठ की स्थापना किसने की? काशी विद्यापीठ, काशी विद्यापीठ की स्थापना किसने की? तो काशी विद्यापीठ की स्थापना बाबू शिव प्रसाद गुप्त। काशी विद्यापीठ की स्थापना किसने की? तो बाबू शिव प्रसाद गुप्त, शिव प्रसाद गुप्त। काशी विद्यापीठ की स्थापना किसने की? बाबू शिव प्रसाद गुप्त। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखना है। काशी विद्यापीठ की स्थापना किसने की? बाबू शिव प्रसाद गुप्त ने काशी विद्यापीठ की स्थापना की थी, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने की? Indian home rule society, Indian home rule society की स्थापना किसने की थी? इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसका स्थापना लंदन में किया गया था। तो इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना लंदन में किया गया था श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा। किसके द्वारा? श्यामजी कृष्ण वर्मा। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, जरूर याद रखेंगे कि इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना कब किया गया था? उन्नीस सौ पाँच में, और कहाँ पे किया गया था? लंदन में। समझ में आया? उन्नीस सौ पाँच में कहाँ पे किया गया था इसका स्थापना? लंदन में।
ठीक है, समझ में आ गया। तो याद रखना, इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना 1905 में लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा की गई थी। तो इस सवाल का सही आंसर क्या होगा, कौन सा गलत है? तो सेवा सदन के संस्थापक का नाम गलत दिखा है। सेवा सदन की स्थापना किसने की थी? तो सेवा सदन की स्थापना बहरामजी मालाबारी के द्वारा की गई थी, ऑप्शन सी। तो क्लास को फटाफट शेयर कीजिएगा। ब्रिटिश भारत की सेना ने धार्मिक आधार पर सबसे पहले किस वर्ष सरकार के आदेश का विरोध किया था? आंसर करेंगे, ब्रिटिश भारत की सेना ने धार्मिक आधार पर सबसे पहले किस वर्ष सरकार के आदेश का विरोध किया था? Option A अठारह सौ सत्तावन, ऑप्शन बी 1824, ऑप्शन सी 1856, ऑप्शन डी 1835। तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट सवाल है, 1824 ईस्वी इसका सही आंसर हो जाएगा। ब्रिटिश भारत की सेना ने धार्मिक आधार पर सबसे पहले 1824 ईस्वी में सरकार के आदेश का विरोध किया था। ठीक है, ब्रिटिश भारत की सेना ने धार्मिक आधार पर सबसे पहले 1824 ईस्वी में सरकार के आदेश का विरोध किया था, ऑप्शन बी। किस वायसराय ने गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा है? आपको बताना है किस वायसराय के द्वारा गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा गया है, इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है, किस वायसराय के द्वारा गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा गया है, आपको बताना है। तो आप जानते हैं यहाँ पे आंसर हो जाएगा माउंटबेटन। माउंटबेटन ने गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा है। तो अगर आपसे पूछेगा कि गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स किसने कहा, माउंटबेटन ने। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आपको पता होगा कि कैबिनेट मिशन 1946 में भारत आया था और कैबिनेट मिशन के तहत ही आपको पता होगा कि भारत में संविधान सभा का निर्माण हुआ था, है ना। तो आपको ये भी पता होगा कि मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त को कार्य सीधी कार्यवाही दिवस मनाया था। मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त को सीधी कार्यवाही दिवस के रूप में मनाया था। 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने सीधी कार्यवाही दिवस के रूप में मनाया था और इस अवसर पर कलकत्ता में हजारों लोग लूटे गए। ठीक है, और इसके प्रतिक्रिया स्वरूप क्या हुआ था, हिंदू बहुसंख्यक प्रांत बिहार के मुसलमानों पर अत्याचार हुआ। इसके प्रतिकार के रूप में नोआखली और टिप्पाहाड़ में हिंदुओं पर अत्याचार हुए। मतलब हिंदू और मुस्लिम में बहुत ज़्यादा क्या हो गया था, झगड़ा हो गया था। क्यों हो गया था? क्योंकि आपको याद रखना है, आप जानते होंगे कि दो सौ छियानवे सीटों में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 208 सीट मिल गया था चुनाव जो हुआ था। ठीक है, तो चुनाव जो हुआ था उसमें दो सौ छियानवे सीटों में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 208 सीट मिल गया, मुस्लिम लीग को तिहत्तर सीट ही मिला था और अन्य जो छोटे समूह थे उसको पंद्रह सीट मिला था। अब इससे क्या हुआ, मुस्लिम लीग गुस्सा गया। अब मुस्लिम लीग ने क्या किया, विरोध कर दिया इसका। मुस्लिम लीग ने इसको विरोध कर दिया और मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त को सीधी कार्यवाही दिवस के रूप में मनाया। अब इसी अवसर पे क्या हुआ, कोलकाता में दंगा हो गया, हजारों लोग लूटे गए और हिंदू मुस्लिम में क्या हुआ, बहुत ज़्यादा झगड़ा हो गया था। दो जगह है, एक नोआखली और एक टिप्पाहाड़। ठीक है, तो उसी बीच में क्या हुआ, कि लॉर्ड माउंटबेटन ने गांधी जी को भेजा था कि आप वहां जाइए और जो भी हिंदू मुस्लिम के बीच में जो दंगा है उसको आप शांत कीजिए, ठीक है। तो गांधी जी जाते हैं और गांधी जी जाकर वहां पे शासन व्यवस्था स्थापित करते हैं। नोआखली गांधी जी जाते हैं, ठीक है। तो गांधी जी शांति व्यवस्था स्थापित करने के लिए नोआखाली गए और नोआखाली जाकर गांधी जी ने दंगा को शांत किया। इसलिए माउंटबेटन ने खुश होकर गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा, क्योंकि जितना भी पुलिस था, प्रशासन था, वो लोग शांत नहीं कर पाया, लेकिन अकेले गांधी जी जाके बातचीत के माध्यम से उसको शांत कर दिए। समझ में आया? तो इसलिए याद रखना है कि महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा है किसने? लॉर्ड माउंटबेटन ने। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करेंगे। और माउंटबेटन के बारे में आप जानते हैं कि भारत के अंतिम वाइसराय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। माउंटबेटन योजना तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को पब्लिश हुआ था, यह भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तीन जून योजना भी माउंटबेटन योजना को तीन जून योजना भी कहा जाता है, क्योंकि माउंटबेटन योजना तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को पब्लिश किया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। पूछ सकता है, आंसर होगा ऑप्शन डी। गुप्त शासन में निर्मित दशावतार मंदिर किस देवता को समर्पित है? आपको बताना है गुप्त काल में बनाया गया मंदिर कौन सा मंदिर? दशावतार मंदिर, यह किस देवता को समर्पित है? ठीक है, option A Shiv, option B Vishnu, option C Krishna, option D Parvati. तो आप जानते हैं कि गुप्त शासन में दशावतार मंदिर का निर्माण किया गया था और दशावतार मंदिर भगवान विष्णु से संबंधित है। किससे संबंधित है? तो याद रखना है कि दशावतार मंदिर भगवान विष्णु से संबंधित है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो गुप्त काल में निर्मित दशावतार मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो याद रखेंगे गुप्त काल में निर्मित दशावतार मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है, ठीक है। आंसर ऑप्शन नंबर बी। तो इस सवाल को याद रखिएगा, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। गुप्त काल में बहुत सारे मंदिरों का निर्माण किया गया था, जहां से एग्जाम में बार बार सवाल पूछा जाता है। तो याद रखिएगा कि गुप्त काल के दौरान जबलपुर मध्य प्रदेश में तिगवा का विष्णु मंदिर बनाया गया। तो पूछेगा तिगवा का विष्णु मंदिर कहाँ पे है? जबलपुर मध्य प्रदेश में, गुप्त काल में बनाया गया। भूमरा का शिव मंदिर सतना मध्य प्रदेश में है, भूमरा का शिव मंदिर गुप्त काल में बनाया गया। इसके अलावा याद रखना है देवगढ़ का दशावतार मंदिर, ये जो लिखा है ना दशावतार मंदिर कहाँ पे है, पूछेगा किस राज्य में है, तो देवगढ़ का दशावतार मंदिर झांसी उत्तर प्रदेश में। याद रखना है कि देवगढ़ का दशावतार मंदिर झांसी उत्तर प्रदेश में है और यह भगवान विष्णु को समर्पित है। समझ में आया? तो देवगढ़ का दशावतार मंदिर पूछेगा देवगढ़ का दशावतार मंदिर कहाँ पे है? झांसी उत्तर प्रदेश में है, भगवान विष्णु को समर्पित है। यह भी कब कब बनाया गया? गुप्त काल के दौरान बनाया गया है, ठीक है। इसके अलावा आप जानते हैं अजंता और अजंता की जो गुफाएं हैं वहां पर भी कुछ चित्र गुप्तकालीन माने जाते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
निष्काम कर्म का सिद्धांत सर्वप्रथम किसमें प्रतिपादित किया गया? आपको बताना है निष्काम कर्म का सिद्धांत सबसे पहले किसमें प्रतिपादित किया गया? Option A Kathopanishad, option B Mundakopanishad, option C Ishopanishad, option D Chandogya Upanishad. तो याद रखिएगा कि निष्कर्म या निष्काम कर्म का सिद्धांत जो है सबसे पहले कहां पर निष्कासित किया गया या किस पे प्रतिपादित किया गया? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ईशोपनिषद। आंसर क्या होगा? ईशोपनिषद। याद रखेंगे निष्काम कर्म का सिद्धांत सबसे पहले ईशोपनिषद में प्रतिपादित किया गया था, ऑप्शन सी। गुप्त काल में सर्वाधिक अभिलेख किस शासक के मिलते हैं? इंपॉर्टेंट सवाल है, गुप्त काल में सर्वाधिक अभिलेख किस शासक के मिलते हैं? Option A Kumaragupta one, option B Kumaragupta दो, ऑप्शन सी चंद्रगुप्त दो, ऑप्शन डी समुद्रगुप्त। तो गुप्त काल में सर्वाधिक अभिलेख किस शासक के मिलते हैं? तो याद रखना है गुप्त काल में सर्वाधिक अभिलेख कुमारगुप्त प्रथम के मिलते हैं। ठीक है, पूछेगा कि गुप्त काल में सर्वाधिक अभिलेख किसके मिलते हैं? तो गुप्त काल में सर्वाधिक अभिलेख कुमारगुप्त प्रथम के मिलते हैं। आंसर ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, गुप्त काल में सर्वाधिक अभिलेख किस शासक के मिलते हैं? तो कुमारगुप्त प्रथम के मिलते हैं, याद रखिएगा। तो क्लास को फटाफट एक बार शेयर कर दीजिएगा। निम्नलिखित में से किस स्थान से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी समाधान से प्राप्त हुआ है? आपको बताना है किस स्थान से, किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी समाधान से प्राप्त हुआ है। Option A Brahmagiri, option B Burzahom, option C Chirand, option D Maski. Important सवाल है, बहुत बार पूछा गया है। तो आप जानते हैं कि कश्मीर में यह स्थित है, ठीक है, कश्मीर में स्थित है, ठीक है, तो बुर्जहोम आपका आंसर हो जाएगा। तो याद रखना है कि कश्मीर में स्थित बुर्जहोम से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी समाधान से प्राप्त हुआ है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अनेकांतवाद या स्यादवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है? आपको बताना है अनेकांतवाद या स्यादवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है? ऑप्शन ए बौद्ध मत, ऑप्शन बी वैष्णव मत, ऑप्शन सी सिख मत, ऑप्शन डी जैन मत। तो आंसर करेंगे अनेकांतवाद या रहस्यवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है? तो आपका सही आंसर होगा जैनिज्म। ठीक है, तो अनेकांतवाद या स्यादवाद किसका क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है? तो जैन मत, ऑप्शन नंबर डी जैनिज्म। सती प्रथा का प्रथम अभिलेख साक्ष्य कहां से प्राप्त हुआ है? आपको बताना है कि सती प्रथा का पहला अभिलेखीय साक्ष्य कहां से प्राप्त हुआ है। तो सिंपल सा सवाल है, सती प्रथा का पहला अभिलेखीय साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो आप जानते हैं एरोन अभिलेख से प्राप्त हुआ है। भानुगुप्त के एरोन अभिलेख से 510 ईस्वी में, में मतलब ये निर्मित किया गया है। तो याद रखना है भानुगुप्त के एरोन अभिलेख से सती प्रथा का पहला अभिलेखीय प्रमाण मिलता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, तो सती प्रथा का पहला अभिलेखीय साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो याद रखना है कि भानुगुप्त के एरोन अभिलेख से सती प्रथा का पहला अभिलेखीय प्रमाण प्राप्त हुआ है। Answer option D. Class को फटाफट शेयर कर दीजिए, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। आपको बताना है मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? Option A Nalanda, option B Vikramshila, option C Pataliputra, option D Takshashila. तो फटाफट आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है। तो आपको याद रखना है मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था, ये पूछा गया है। तो मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तक्षशिला, याद रखेंगे। ठीक है, और तक्षशिला वर्तमान में कहाँ स्थित है? तो ये पाकिस्तान में है। अभी पूछेगा तक्षशिला कहाँ पे है, तो वर्तमान में याद रखना है कि तक्षशिला पाकिस्तान में है, पाकिस्तान के रावलपिंडी जिले में स्थित है तक्षशिला, याद रखना है। और तक्षशिला प्राचीन समय में राजनीति और शस्त्र विद्या का बहुत बड़ा केंद्र हुआ करता था। तो मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला। और तक्षशिला से आप जानते हैं चाणक्य, चाणक्य कहाँ से संबंधित है तक्षशिला से? कौशल के राजा प्रसेनजीत, मगध का राजवेद जीवक, सुप्रसिद्ध राजनीतिज्ञ चाणक्य, ठीक है, इन्होंने यहीं से शिक्षा प्राप्त की थी। इसके अलावा आप जानते हैं कि चाणक्य तक्षशिला के आचार्य थे, है ना, और चाणक्य मौर्य काल से ही संबंधित थे। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. तो पूछेगा तक्षशिला के आचार्य थे, पूछेगा चाणक्य कहाँ के आचार्य थे, चाणक्य कहाँ के आचार्य थे? तो तक्षशिला के आचार्य थे चाणक्य। ठीक है, चाणक्य। तक्षशिला के आचार्य कौन थे? तो याद रखना है कि तक्षशिला के आचार्य थे चाणक्य। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला। अगला सवाल पूछ सकता है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी आपको बताना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये भी सवाल बहुत पूछा जाता है। तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो गुप्त शासक कुमारगुप्त ने की थी, कुमारगुप्त प्रथम ने। तो अगर पूछे नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, तो कुमारगुप्त प्रथम द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो कुमारगुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना। समझ में आया? तो कुमारगुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, याद रखिएगा। ठीक, अगला लिखा है विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछेगा विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो पाल वंश के शासक थे धर्मपाल। ठीक है, धर्मपाल ने, तो लास्ट में पाल है तो समझ में आ जाएगा पाल वंश के राजा थे। तो धर्म धर्मपाल के द्वारा निर्मित है विक्रमशिला विश्वविद्यालय। तो अगर आपसे पूछेगा विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, तो पाल वंश के राजा धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, याद रखेंगे। ठीक है, और आपको पता होगा कि बख्तियार खिलजी ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को ध्वस्त कर दिया था और वहां पे भिक्षुओं का सामूहिक हत्या कर दिया था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला व्यक्ति का नाम है बख्तियार खिलजी, याद रखिएगा।
तो मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र तक्षशिला, ऑप्शन डी। क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे। प्रारंभिक मध्यकाल में बिहार का क्षेत्र किसके बीच संघर्ष का अखाड़ा बना रहा? आंसर करेंगे, प्रारंभिक मध्यकाल में बिहार का क्षेत्र किसके बीच संघर्ष का अखाड़ा बना रहा? ऑप्शन ए बंगाल और मराठा, ऑप्शन बी बंगाल और दिल्ली, ऑप्शन सी दिल्ली और अंग्रेज, ऑप्शन डी बंगाल और अंग्रेज। तो सही आंसर क्या होगा? बंगाल और दिल्ली। प्रारंभिक मध्यकाल में बिहार का जो क्षेत्र है बंगाल और दिल्ली के बीच में संघर्ष का अखाड़ा बना रहा। आंसर ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? तो याद रखना है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष सुप्रीम कोर्ट के किसी भी रिटायर्ड मुख्य न्यायाधीश को बनाया जाता है। तो याद रखेंगे, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष सुप्रीम कोर्ट के किसी भी सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश को बनाया जाता है। ठीक है, तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष सुप्रीम कोर्ट के किसी भी रिटायर्ड मुख्य न्यायाधीश को बनाया जाता है। Answer option number A. नीचे दिया गया कथन में से कौन सा कथन सही है, यह बताना है कौन सा कथन सही है। ऑप्शन ए 1948 में पहली लोकसभा का गठन किया गया था। ऑप्शन बी 1947 में पहली लोकसभा का गठन किया गया था। उन्नीस सौ बावन में पहली लोकसभा का गठन किया गया था। तो आंसर क्या होगा? पूछा है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। ठीक है, कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो आप देख रहे हैं कि उन्नीस सौ बावन में पहली लोकसभा का गठन किया गया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल पूछता है कि पहली लोकसभा का गठन कब किया गया था, तो उन्नीस सौ बावन में पहली लोकसभा का गठन किया गया था। आंसर ऑप्शन सी याद रखेंगे। भारत के महान्यायवादी के संबंध में कौन सा कथन गलत है? इस तरह का सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछता है कि भारत के महान्यायवादी के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट गलत है। ऑप्शन ए, अनुच्छेद छिहत्तर के तहत राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी नियुक्त किए जाते हैं, तो ये सही है क्योंकि आप जानते हैं कि महान्यायवादी की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है अनुच्छेद छिहत्तर के तहत। तो ये तो आपका आंसर सही है, लेकिन हमें पूछा है कौन सा गलत है, तो ये तो नहीं हो सकता है। अगला देखते हैं, अगला क्या लिखा है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश होने की योग्यता होनी चाहिए, बिल्कुल सही। महान्यायवादी होने के लिए उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश होने की योग्यता होनी चाहिए। महान्यायवादी जो होता है भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी होता है, ये भी बिल्कुल सही है। महान्यायवादी भारत सरकार का भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी होता है, याद रखेंगे। ठीक है, पूछा है कौन सा स्टेटमेंट गलत है। अगला लिखा है संसद की कार्यवाही में भाग लेने और वोट देने का अधिकार है, ये जो स्टेटमेंट है ये गलत लिखा है, ऑप्शन नंबर डी। समझ में आया? तो कौन सा स्टेटमेंट गलत है? Option D. तो याद रखिएगा कि महान्यायवादी भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी होता है। महान्यायवादी का उल्लेख अनुच्छेद छिहत्तर में है। अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। महान्यायवादी न तो संसद का सदस्य होता है और न ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी सदन में अथवा उनकी समितियों में बोल सकता है, लेकिन महान्यायवादी को वोट देने का अधिकार नहीं होता है। जबकि यहाँ देखिए लिखा है कि वोट देने का अधिकार है, तो ये गलत हो गया।
ठीक है, और पूछा है कौन सा गलत है, तो ये आंसर होगा। तो याद रखना है कि महान्यायवादी महान्यायवादी को वोट देने का अधिकार नहीं होता है, अनुच्छेद अट्ठासी में ऐसा कहा गया है। ठीक है, तो याद रखेंगे महान्यायवादी न तो संसद का सदस्य होता है और न ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी सदन में अथवा उनकी समितियों में बोल सकते हैं, किंतु उन्हें वोट देने का अधिकार नहीं है, ऐसा कहा गया है अनुच्छेद अट्ठासी में, याद रखेंगे। और महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालय में सुनवाई का अधिकार दिया गया है। आंसर गलत कौन सा है? Option D. चलिए अगला सवाल देखते हैं। क्लास को फटाफट एक बार आप लोग लाइक और शेयर कीजिए, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। निम्न में से किसके अंतर्गत बैंकों को अपनी जोखिम भारित परिसंपत्ति परिसंपत्ति तथा अपनी पूंजी के बीच एक निश्चित अनुपात बनाकर रखना होता है? तो आप बताएंगे बैंकों को अपनी जोखिम भारित परिसंपत्ति तथा अपनी पूंजी के बीच एक निश्चित अनुपात बनाकर रखना होता है। ऑप्शन ए नकद आरक्षित अनुपात, ऑप्शन बी वैधानिक तरलता अनुपात, ऑप्शन सी सीमांत अस्थायी अनुपात, ऑप्शन डी पूंजी पर्याप्तता अनुपात। तो इसका आंसर क्या होगा? तो याद रखना ऑप्शन नंबर डी पूंजी पर्याप्तता अनु, अनुपात। ठीक है, तो पूंजी पर्याप्तता अनुपात के तहत बैंकों को अपनी जोखिम भारित परिसंपत्ति तथा अपनी पूंजी के बीच एक निश्चित अनुपात बनाकर रखना होता है। तो आंसर हो जाएगा capital adequacy ratio, option number D. परंपरागत कृषि विकास योजना को कब शुरू किया गया? आपको बताना है परंपरागत कृषि विकास योजना को कब शुरू किया गया। तो 2015 ईस्वी में परंपरागत कृषि विकास योजना को कब शुरू किया गया? तो 2015 में परंपरागत कृषि विकास योजना को शुरू किया गया, ऑप्शन बी याद रखेंगे। वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी के संबंध में असत्य कथन को चुनिए। ठीक है, तो आपको बताना वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट गलत है। ऑप्शन ए 1 जुलाई 2021 को जीएसटी के चार वर्ष पूरे हुए। ठीक है, ऑप्शन बी जीएसटी में अनेक अप्रत्यक्ष करों को समाहित किया गया है। ऑप्शन सी जीएसटी के अंतर्गत पाँच प्रतिशत, बारह प्रतिशत, अठारह प्रतिशत और छब्बीस प्रतिशत की दर है। ऑप्शन डी जीएसटी परिषद जीएसटी की दर को निर्धारित करता है। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है ये आपको बताना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इसका आप लोग आंसर करेंगे। क्या आंसर हो जाएगा इसका? तो आंसर करें क्या होगा इसका सही आंसर। तो पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट असत्य है, गलत है। ठीक है, तो यहां आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गलत है। जीएसटी के अंतर्गत पाँच प्रतिशत, बारह प्रतिशत, अठारह प्रतिशत और छब्बीस प्रतिशत की दर है, ये जो है गलत स्टेटमेंट है। बाकी यहां से क्या क्या सही है, ठीक है, तो देखिए पूछेगा जीएसटी का गठन कब किया गया था, तो एक जुलाई आप जानते हैं जीएसटी यानी वस्तु एवं सेवा कर, तो जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर का गठन कब किया गया था? एक जुलाई 2017 को।
एक जुलाई दो एक जुलाई 2017 को जीएसटी का गठन किया गया, ठीक है। और पूछा है कि एक जुलाई 2021 को चार साल पूरा किया, तो सत्रह चार इक्कीस, ये तो सही है। तो आपको याद क्या रखना है, जीएसटी का गठन कब किया गया, तो जीएसटी का गठन किया गया एक जुलाई 2017, ठीक है। पूछेगा जीएसटी कब लागू किया गया, तो एक जुलाई 2017 को जीएसटी लागू किया गया, तो पहला हो गया, सही है। दूसरा, जीएसटी में अनेक अप्रत्यक्ष करों को समाहित करता है, ये भी सही है कि जीएसटी में अनेक प्रकार के अप्रत्यक्ष करों को समाहित किया जाता है। जीएसटी परिषद क्या करता है, तो जीएसटी की दर को निर्धारित करता है जीएसटी परिषद। तो ये तीन स्टेटमेंट आपका सही है, गलत कौन सा हो गया, ऑप्शन सी। तो यहाँ से याद क्या क्या रखना है कि जीएसटी याद रखना है विजय केलकर समिति की सिफारिश पर लाया गया है, विजय केलकर समिति, ठीक है, विजय केलकर समिति याद रखेंगे। जीएसटी का संबंध है विजय केलकर समिति से, तो विजय केलकर समिति, विजय केलकर समिति, तो याद रखना है जीएसटी किससे शामिल है, शामिल है तो विजय केलकर समिति से संबंधित है जीएसटी, ठीक है। आप याद रख सकते हैं, अगर याद नहीं रहेगा तो विजय साल सालगोलकर, दृश्यम मूवी में आप जानती हैं अजय देवगन ने विजय सालगोलकर का किरदार निभाया, तो वहां से रिलेट कर सकते हैं। तो जीएसटी पूछेगा, जीएसटी का जो जीएसटी जो लागू किया गया किस समिति की सिफारिश पर, तो विजय केलकर समिति की सिफारिश पर जीएसटी लागू किया गया। और जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य पूछेगा तो आसाम। जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य है आसाम। जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है, आसाम, याद रखेंगे। अगर पूछेगा कौन सा संविधान संशोधन द्वारा जीएसटी लाया गया, तो 101वां संविधान संशोधन, 101 रुपया काफ़ी पुण्य माना जाता है या हम लोग अच्छा मानते हैं, शुभ मानते हैं, तो 101वां संविधान संशोधन, ठीक है। पूछेगा जीएसटी कौन सा संविधान संशोधन के द्वारा लाया गया, तो जीएसटी 101वां संविधान संशोधन के द्वारा लाया गया है। पूछेगा, समझ में आया, तो इतना आप याद रखिएगा। अगला याद रखना है जीएसटी किसका विषय है, तो समवर्ती सूची का विषय है। जीएसटी समवर्ती सूची का विषय है। जीएसटी किसका विषय है, तो जीएसटी समवर्ती सूची का विषय है, याद रखना है जीएसटी समवर्ती सूची का विषय है। अगला याद रखना है जीएसटी परिषद, यहाँ पे लिखा है जीएसटी परिषद, ये यहाँ से भी सवाल पूछता है कि जीएसटी परिषद का गठन किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है, तो याद रखना है जीएसटी परिषद का गठन आर्टिकल 279 ए के तहत, जीएसटी परिषद का गठन अनुच्छेद दो सौ उनासी ए के तहत किया जाता है। याद रखिएगा जीएसटी परिषद का गठन अनुच्छेद दो सौ उनासी ए के तहत किया जाता है। जीएसटी परिषद के अध्यक्ष होते हैं फाइनेंस मिनिस्टर, जीएसटी परिषद दर का निर्धारण करता है। समझ में आया? तो जीएसटी समवर्ती सूची का विषय है। जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य असम, जीएसटी विजय केलकर समिति की सिफारिश पर आया। जीएसटी 1 जुलाई 2017 से लागू हुआ। जीएसटी 101वां संविधान संशोधन द्वारा लागू किया गया। इसके अलावा जीएसटी काउंसिल आर्टिकल दो सौ उनासी ए के तहत जीएसटी काउंसिल का गठन किया जाता है। जीएसटी काउंसिल के अध्यक्ष होते हैं फाइनेंस मिनिस्टर, याद रखेंगे। तो यहाँ पे पूछा था गलत कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका सही आंसर होगा। क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कीजिएगा।
भारत की वैसी नदी जो हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है, तो आपको बताना है ऐसी कौन सी नदी है जो हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है। ठीक है, option A Ravi, option B Sutlej, option C Beas, option D Chenab. तो कौन सी ऐसी नदी है जो हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है? तो आपका यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? याद रखना ऑप्शन बी सतलुज। सतलुज नदी याद रखना हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है। सतलुज नदी हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है। सतलुज नदी कहाँ से निकलती है? तो सतलुज सतलुज नदी तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट राकसताल से निकलती है। सतलुज नदी तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट राकसताल से निकलती है, याद रखेंगे। और सतलुज नदी हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन एक किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है? आपको बताना है किसी प्रजाति के विलोपन के लिए कौन सा कारण उत्तरदायी नहीं है। ठीक है, तो यहां याद रखना है आंसर क्या होगा? व्यापकनिज कर्मता, व्यापकनिज कर्मता, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है व्यापकनिज कर्मता, ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे। मकर रेखा इनमें से होकर नहीं गुजरती है, तो मकर रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरता है? इन तीनों में, इन चारों में से मकर रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरती है? ठीक है, पूछा है नहीं गुजरती है, ध्यान दीजिएगा। तो मकर रेखा जो है मेडागास्कर से गुजरती है, मकर रेखा मेडागास्कर से गुजरती है, मकर रेखा टोंगा टोंगा से गुजरती है, मकर रेखा बोत्सवाना से गुजरती है, लेकिन मकर रेखा बोलीविया से होकर नहीं गुजरती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पूछा है मकर रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरती है, तो बोलीविया से होकर मकर रेखा नहीं गुजरती है। निम्नलिखित सागरों का पूर्व से पश्चिम सही क्रम है। आपको बताना है, यहाँ जो सागर दिया है तो इसका बताना है पूर्व से पश्चिम का क्रम, पूर्व से पश्चिम का सही क्रम। तो आप आंसर करेंगे पूर्व से पश्चिम का सही क्रम। तो याद रखना है बेरिंग सागर, इसके बाद आएगा पीला सागर, फिर लाल सागर, फिर कैरेबियन सागर। तो पूर्व से पश्चिम का सही क्रम कौन सा है सागरों का? तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। याद रखना है बेरिंग सागर, पीला सागर, लाल सागर और कैरेबियन सागर, ये जो है सागरों का पूर्व से पश्चिम का सही क्रम है, ऑप्शन डी। समुद्र की गहराई किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? तो आप जानते हैं कि समुद्र की गहराई को फैदोमीटर द्वारा मापा जाता है। समुद्र की गहराई को फैदोमीटर के द्वारा मापा जाता है। पृथ्वी की आयु का मापन किस विधि द्वारा किया जाता है? तो पृथ्वी की आयु का मापन किस विधि द्वारा किया जाता है? तो आप जानते हैं कि पृथ्वी की आयु का मापन यूरेनियम डेटिंग द्वारा किया जाता है। आप जानते हैं कि पृथ्वी की आयु का मापन यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा किया जाता है और जीवाश्म जीवाश्मों की आयु का मापन कार्बन डेटिंग विधि द्वारा किया जाता है। तो अगर पूछेगा जीवाश्मों की आयु, तो जीवाश्म की आयु, जीवाश्म की आयु, ठीक है, या जीवाश्मों की आयु कार्बन डेटिंग विधि द्वारा, जीवाश्मों की आयु ज्ञात की जाती है कार्बन डेटिंग विधि द्वारा, जीवाश्मों की आयु ज्ञात की जाती है, जबकि पृथ्वी की आयु का मापन यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा किया जाता है। आंसर ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे।
निम्न में से किस जंतु में सर्वाधिक पसलियां होती है? आपको बताना है किस जंतु में सर्वाधिक पसलियां होती है, किस जंतु में सर्वाधिक पसलियां होती है। ऑप्शन ए उड़नशील स्तनधारी, option B crocodile, option C handed over, option D कछुआ। तो किस जंतु में सर्वाधिक पसलियां होती है? तो सबसे अधिक पसली किसमें होता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो सबसे अधिक पसलियां किसमें होती है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। सबसे अधिक सब, सब पूछा है सबसे अधिक पसलियां कौन सा जीव में होता है। ये जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें सबसे अधिक पसलियां किसमें होती है, रिब्स किसमें होता है? तो याद रखना है हैंडेड ओवर किसमें होगा, सौंप में होगा, ठीक है, या सांप होगा, ठीक है। या, याद रखना है सबसे अधिक पसलियां किसमें होता है, तो ऑप्शन सी याद रखिएगा सांप में होता है, ठीक है, ऑप्शन सी सांप, ठीक है। यहाँ होगा लाई डिटेक्टर, ठीक है, लाई डिटेक्टर होगा, यहाँ लाड लिखा है तो आप याद रखिए लाई डिटेक्टर उपकरण को क्या कहा जाता है। तो आप जानते हैं कि लाई डिटेक्टर को क्या कहा जाता है, लाई डिटेक्टर को पॉलीग्राफ कहा जाता है ना। लाई डिटेक्टर को क्या कहा जाता है, लाई डिटेक्टर, लाई डिटेक्टर को क्या कहा जाता है, तो पॉलीग्राफ कहा जाता है। आंसर ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो लाई डिटेक्टर उपकरण को डैश के रूप में जाना जाता है, तो पॉलीग्राफ कहा जाता है लाई डिटेक्टर को। मानव शरीर के तापक्रम के संबंध में सही कथन को चुनिए। तो मानव शरीर का तापक्रम के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही है? ऑप्शन ए सर्दी के मौसम में तापमान घट जाता है, ये तो गलत है। ऑप्शन बी गर्मी के मौसम में तापमान बढ़ जाता है, ये भी गलत है। सर्दी के मौसम में बढ़ जाता है, ये भी गलत है, क्योंकि आप जानते हैं कि स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है, सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। इसका मतलब गर्मी में भी उतना ही होता होगा, ठंडा में भी उतना ही होता होगा, तब तो हम लोग याद करते हैं। तो किसी भी मौसम में शरीर के तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में गलती करते हैं हम लोग, तो इसको आप याद रखिएगा कि मानव शरीर के तापक्रम के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो मानव शरीर का तापमान किसी भी मौसम में शरीर का तापमान कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। किसी भी मौसम में मनुष्य के शरीर के तापमान में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। मनुष्य के शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस ही होता है, वो आप याद रखिएगा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आने पर श्वास की गति, ये भी देखिए याद रखने का क्वेश्चन, ये आसान है। अगर ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी तो श्वास का गति क्या होगा? ऑप्शन ए सामान्य से बढ़ जाता है, ऑप्शन बी सामान्य से घट जाता है, ऑप्शन सी परिवर्तित नहीं होता है, ऑप्शन डी पहले घटता है फिर बढ़ता है, ठीक है। तो आंसर क्या होना चाहिए ये आप बताएंगे। तो याद रखना है सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। रक्त में और अगर रक्त में अगर ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी होती है, यानी रक्त में ऑक्सीजन की मात्रा अगर कम हो जाता है तो श्वास की गति क्या होगा, सामान्य से बढ़ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। समझ में आया? तो याद रखना है ब्लड में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी होने पर श्वास की गति सामान्य से बढ़ जाती है, ऑप्शन ए।
लंबाई की न्यूनतम इकाई निम्न में से क्या है? आपको बताना है इनमें से लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है। Option A angstrom, option B fermimeter, option C nanometer, option D micron. ठीक है, तो याद रखना है लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है, तो लंबाई की न्यूनतम इकाई इसमें है फर्मी। कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है, तो फर्मी याद रखना है। एक एंगस्ट्रॉम का मान कितना होता है, अगर पूछेगा एक एंगस्ट्रॉम का मान, एक एंगस्ट्रॉम का मान होता है दस पे पावर माइनस दस मीटर। एक एंगस्ट्रॉम का मान कितना होता है, दस पे पावर माइनस दस मीटर। अगर पूछेगा ये एंगस्ट्रॉम है, अगर पूछेगा एक फर्मी मीटर का, एक फर्मी का मान कितना होता है, एक फर्मी, तो एक फर्मी का मान याद रखना, एक फर्मी का मान होता है दस पे पावर माइनस पंद्रह मीटर। ठीक है, एक फर्मी का मान कितना होता है, दस पे पावर माइनस पंद्रह मीटर, एक फर्मी का मान होता है, याद रखेंगे। नैनोमीटर का आप जानते हैं कि दस पे पावर माइनस नौ मीटर होता है, एक नैनोमीटर का मान होता है दस पे पावर माइनस नौ मीटर, एक नैनोमीटर का मान होता है दस पे पावर माइनस नौ मीटर, याद रखिएगा। और एक माइक्रोन पूछेगा तो एक माइक्रोन का मान कितना होता है, दस पे पावर माइनस छः होता है, तो एक माइक्रोन का मान पूछेगा तो दस पे पावर माइनस छः मीटर। समझ में आया? तो याद रखिएगा एक माइक्रोमीटर बराबर दस पे पावर माइनस छः मीटर, एक नैनोमीटर बराबर दस पे पावर माइनस नौ मीटर, एक फर्मी बराबर दस पे पावर माइनस पंद्रह मीटर और एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस पे पावर माइनस दस मीटर। तो सबसे छोटा कौन सा, यही होगा क्योंकि पावर में माइनस है और बड़ा है ये। तो याद रखना है लंबाई की न्यूनतम इकाई कौन सी है, तो फर्मी मीटर यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। शरीर का कौन सा अंग है जो हर समय काम करता है? शरीर का कौन सा अंग जो हर समय काम करता है, तो आप जानते हैं हार्ट, हृदय, ऑप्शन नंबर बी। क्लास को फटाफट शेयर कीजिएगा। निम्न में से किसका विमीय सूत्र M zero L T minus one है? इनमें से किसका विमीय सूत्र M zero L T to the power minus one है? ठीक है, तो चाल का विमीय सूत्र याद रखना है, सही आंसर क्या होगा, चाल। चाल का विमीय सूत्र है एम जीरो एल टी पे पावर माइनस वन। चाल का विमीय सूत्र है एम जीरो एल टी पे power minus one, option number A. श्वसन के दौरान वायु के गमन का सही क्रम क्या है? श्वसन के दौरान वायु के गमन का सही क्रम क्या है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो यहाँ याद रखना है ये होगा नासा मार्ग, उसके बाद ट्रेकिया में जाएगा हवा, उसके बाद ब्रोंकाई में जाएगा, उसके बाद ब्रोंकियोलस में जाएगा। आंसर होगा ऑप्शन बी। तो श्वसन के दौरान वायु के गमन का सही क्रम क्या है, तो याद रखना है सबसे पहले नासा मार्ग में हवा है, वहां से जाएगा ट्रेकिया में, ट्रेकिया से जाएगा ब्रोंकाई में, ब्रोंकाई से जाएगा ब्रोंकियोलस में। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, निर्वात में गमन करने वाली तरंग है, कौन सी ऐसी तरंग है जो निर्वात में गमन करती है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, निर्वात में गमन करने वाली तरंगों को क्या कहा जाता है?
तो आपका आंसर क्या होगा बता देंगे, याद रखना है ऑप्शन सी विद्युत चुंबकीय तरंग। निर्वात में गमन करने वाले तरंगों को क्या कहा जाता है? विद्युत चुंबकीय तरंग या अयांत्रिक तरंग भी इसको कहते हैं। ठीक है, तो याद रखना है विद्युत चुंबकीय तरंग या अयांत्रिक तरंग। ठीक है, विद्युत चुंबकीय तरंग या अयांत्रिक तरंग इंपॉर्टेंट सवाल है। अयांत्रिक तरंग जो होता है उसको गमन करने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, तो याद रखना है विद्युत चुंबकीय तरंग या अयांत्रिक तरंग। ठीक है, तो विद्युत चुंबकीय तरंग या अयांत्रिक तरंग वैसी तरंगें होती है जिनके संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। विद्युत चुंबकीय तरंग या अयांत्रिक तरंगें निर्वात में भी संचरित हो सकती है, याद रखेंगे। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बाकी याद रखना है जितने भी यांत्रिक तरंग होते हैं, यांत्रिक तरंगों को संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। वैसे तरंग जो किसी वैसे तरंग जो किसी पदार्थिक माध्यम ठोस, द्रव अथवा गैस में संचारित होते हैं उसको यांत्रिक तरंग कहा जाता है। और अनुप्रस्थ तरंग और अनुदैर्ध्य तरंग ये दोनों जो है यांत्रिक तरंग का उदाहरण है। समझ में आया? तो ये दोनों क्या है? यांत्रिक तरंग है, यानी अनुदैर्ध्य तरंग को भी माध्यम का आवश्यकता होता है संचरण के लिए, अनुप्रस्थ तरंग को भी संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। समझ में आया? यांत्रिक तरंगों को संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंग यांत्रिक तरंग का उदाहरण है। अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ को एक जगह से दूसरे जगह तक जाने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। लेकिन विद्युत चुंबकीय तरंग अयांत्रिक तरंग को कहा जाता है। अयांत्रिक तरंग और विद्युत चुंबकीय तरंग को गमन के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, निर्वात में गमन कर सकता है विद्युत चुंबकीय तरंग या अयांत्रिक तरंग। आंसर ऑप्शन नंबर सी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे क्लास को सपोर्ट करें। निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? आपको बताना इनमें से कौन सा भौतिक परिवर्तन है। आप जानते हैं लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है। लोहे में जंग लगना कौन सा परिवर्तन है? लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है। सब्जियों का पकना क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन, सब्जियों का पकना रासायनिक परिवर्तन, मोमबत्ती का जलना रासायनिक परिवर्तन। लेकिन ध्वनि तरंग क्या है? भौतिक परिवर्तन। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? पूछा था कौन सा भौतिक परिवर्तन है, तो ध्वनि तरंग भौतिक परिवर्तन है। बाकी भोजन का पचना, लोहे में जंग लगना, सब्जियों का पकना, मोमबत्ती का जलना, ये सब रासायनिक परिवर्तन है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किस एक के लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है? ठीक है, तो किसके कारण बोल रहा है, इनमें से किसके लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है? ठीक है, तो आंसर करें इनमें से किसके लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है। इंपॉर्टेंट सवाल है। आप जानते हैं यहां से बहुत सारा सवाल बनता है, जैसे स्याही का सूखना, भूमिगत जल का ऊपर चढ़ना, सूती कपड़े पर जल की बूंद का फैलना। ठीक है, और अगला लिखा है पौधे की जड़ों से जल का इसके पर्ण समूह की ओर पर्ण समूह की ओर बढ़ना। तो इनमें से कौन केशिकत्व का एकमात्र कारण नहीं है? केशिकत्व का एकमात्र कारण नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, पौधों की जड़ों से जल का इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ना केशिकत्व का एकमात्र कारण नहीं है। बाकी याद रखना है स्याही का सूखना, स्याही का जो सूखना है केशिकत्व के कारण होता है, भूमिगत जल का ऊपर चढ़ना केशिकत्व के कारण होता है, सूती कपड़े पर जल की बूंद का फैलना केशिकत्व के कारण होता है। ठीक है, तो केशनली में द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे दबने की घटना को केशिकत्व कहा जाता है। ब्लॉटिंग पेपर स्याही को तेजी से सोखता है क्योंकि इसमें बने छोटे छोटे छिद्र केशनली की तरह कार्य करते हैं। लालटेन या लैंप की बत्ती में केशिकत्व के कारण ही तेल ऊपर चढ़ता है। लालटेन या लैंप की बत्ती में केशिकत्व के कारण ही तेल ऊपर की ओर चढ़ते हैं, याद रखेंगे। पेड़ पौधों की शाखाओं, तनों एवं पत्तियों तक जल और आवश्यक खनिज लवण केशिकत्व की क्रिया के कारण ही ऊपर पहुंचते हैं, याद रखेंगे। ठीक है, इसके अलावा याद रखना है कि साबुन, डिटर्जेंट आदि जल का पृष्ठ तनाव कम कर देते हैं और ये मैले में गहराई तक चले जाते हैं, जिससे कपड़ा ज़्यादा साफ होता है। ठीक है, इसके अलावा गर्म सूप स्वादिष्ट लगता है, क्यों? तो गर्म सूप स्वादिष्ट लगता है क्योंकि गर्म द्रव का पृष्ठ तनाव कम होता है, अतः वह जीभ के ऊपर सभी भागों में अच्छी तरह से फैल जाता है। तो इस तरह का सवाल पूछता है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लास को फटाफट शेयर कीजिएगा। निम्न में से कौन तत्व नहीं है? धातु, अधातु, गैस, उपधातु। तो कौन सा तत्व नहीं है? गैस, ऑप्शन नंबर सी तत्व नहीं है गैस। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस दाब पर संग्रहित किया जाता है? याद रखना है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को उच्च दाब पर संग्रहित किया जाता है। पूछेगा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस दाब पर संग्रहित किया जाता है, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को उच्च दाब पर संग्रहित किया जाता है। Answer option number A. कृषि में प्रयुक्त यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? कृषि में प्रयुक्त कृषि में प्रयुक्त यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखना यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा होता है छियालीस प्रतिशत। यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? तो कृषि में प्रयुक्त यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा छियालीस प्रतिशत होती है। आंसर ऑप्शन सी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु प्रदूषक का जैव सूचक है? तो आपको बताना इनमें से कौन वायु प्रदूषक का जैव सूचक है। तो वायु प्रदूषक का जैव सूचक कौन है ये आप बताएंगे। तो आप जानते हैं सही आंसर क्या हो जाएगा, लाइकेन। लाइकेन जो है याद रखना है वायु प्रदूषक का, वायु प्रदूषण का जैव सूचक है लाइकेन। और लाइकेन जो लाइकेन जो होता है थैलोफाइटा समूह का वनस्पति होता है। लाइकेन कवक और शैवाल से मिलकर बनता है। याद रखेंगे लाइकेन कवक और शैवाल दोनों से मिलकर बनता है। इसमें कवक तथा शैवाल का संबंध परस्पर सहजीवी जैसा होता है। ठीक है, और लाइकेन के अध्ययन को लाइकेनोलॉजी कहा जाता है। तो याद रखना है कि लाइकेन जो होता है कवक और शैवाल का सहजीवी संबंध होता है, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। और लाइकेन जो होता है वायु प्रदूषण का जैव सूचक होता है। लाइकेन वायु प्रदूषण के इंडिकेटर के रूप में काम आता है। तो वायु में सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा को इंडिकेट करता है लाइकेन। याद रखेंगे लाइकेन वायु में सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा को इंडिकेट करता है। लाइकेन वायु प्रदूषण के संकेतक के रूप में काम करता है। जहां पर वायु प्रदूषण अधिक होगा वहां पर लाइकेन का पौधा नहीं उगता है, याद रखेंगे। ठीक है, पूछ सकता है ये सवाल। ठीक है, और प्रयोगशाला में प्रयुक्त होने वाली लिटमस पेपर रोसेला नामक लाइकेन से प्राप्त होता है। याद रखेंगे प्रयोगशाला में जो लिटमस पेपर का उपयोग किया जाता है तो लिटमस पेपर किस लाइकेन से प्राप्त होता है? तो लिटमस पेपर रोसेला नामक लाइकेन से प्राप्त होता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे आंसर होगा वायु पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में काम करता है लाइकेन, ऑप्शन सी।
दंत लवक निम्नलिखित में से कैल्शियम के किस यौगिक से बनता है? तो आपको बताना है दंतवल्क किससे बनता है। तो आप जानते हैं दंतवल्क कैल्शियम फॉस्फेट से बनता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो दंतवल्क या डेंटाइन, जिसको हम लोग डेंटाइन कहते हैं, ठीक है, दंतवल्क या डेंटाइन किससे बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट से बनता है, ऑप्शन डी। वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है? आपको बताना है वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है। ऑप्शन ए द्रव के कण, ऑप्शन ए द्रव के गुण के कारण, ऑप्शन बी द्रव के कण द्वारा ऊर्जा अवशोषित करने के कारण, ऑप्शन सी द्रव के कण द्वारा ऊर्जा मुक्त होने के कारण, ऑप्शन डी तापमान वृद्धि के कारण। तो वाष्पीकरण के कारण शीतलता आती है, आप जानते हैं। तो पूछा है वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है, तो याद रखना है द्रव के कण द्वारा ऊर्जा अवशोषित करने के कारण, ठीक है। वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है? तो द्रव के कण द्वारा ऊर्जा अवशोषित करने के कारण वाष्पीकरण के कारण शीतलता अनुभव होता है, ऑप्शन बी। शेयर कीजिए और साथ ही साथ कोई भी डाउट होगा, किसी भी टॉपिक में डाउट होगा तो आप लोग कमेंट अवश्य कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। निम्नलिखित अभिलेखों में से कौन सा ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? ऑप्शन ए मानसेहरा अभिलेख, ऑप्शन बी शाहबाजगढ़ी अभिलेख, ऑप्शन सी बोगजकोई अभिलेख, ऑप्शन डी जूनागढ़ अभिलेख। तो आंसर करेंगे इनमें से कौन सा अभिलेख ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? तो फटाफट आंसर करेंगे, आपका सही आंसर होगा बोगजकोई अभिलेख। याद रखेंगे बोगजकोई अभिलेख से ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना मिलती है, ठीक है। ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना किस अभिलेख से मिलती है? तो याद रखेंगे ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना बोगजकोई अभिलेख से मिलती है, ऑप्शन सी। नैतिक व्यवस्था के निरीक्षणकर्ता के रूप में किस वैदिक देवता का वर्णन हुआ है? आंसर करेंगे नैतिक व्यवस्था के निरीक्षणकर्ता के रूप में किस वैदिक देवता का वर्णन हुआ है? Option A Indra, option B Rudra, option C Varun, option D Vishnu. तो फटाफट आंसर करेंगे नैतिक व्यवस्था ऋतु के निरीक्षण नीतू के निरीक्षणकर्ता के रूप में किस वैदिक देवता का वर्णन हुआ है? आंसर हो जाएगा वरुण, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, आंसर हो जाएगा वरुण, ऑप्शन सी।
वैदिक ग्रंथों में प्रयुक्त ऋतु शब्द किससे संबंधित है? आंसर करेंगे वैदिक ग्रंथों में प्रयुक्त ऋतु शब्द किससे संबंधित है? ऑप्शन ए ऋतु विज्ञान के अध्ययन से, ऑप्शन बी नैतिक व्यवस्था से, ऑप्शन सी धर्म संबंधित व्यवस्था से, ऑप्शन डी वैदिक सूक्त से। तो आंसर करेंगे वैदिक ग्रंथों में प्रयुक्त ऋतु शब्द किससे संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा नैतिक व्यवस्था से, इथिकल सिस्टम से। आंसर ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे। निम्नलिखित ऋग्वैदिक देवताओं में से किसे अक्सर अतिथि की उपाधि देकर संबोधित किया जाता था? आंसर करेंगे इनमें से कौन से ऋग्वैदिक देवता हैं जिन्हें अक्सर अतिथि की उपाधि देकर संबोधित किया जाता था? Option A Indra, option B Varun, option C Agni, option D Som. तो फटाफट आंसर करेंगे। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अग्नि। याद रखेंगे ऋग्वैदिक देवताओं में अक्सर अतिथि की उपाधि देकर किसे संबोधित किया जाता था? तो अग्नि देवता, ऑप्शन नंबर सी। सुलगव यज्ञ किनके लिए किया जाता था? आंसर करेंगे सुलगव यज्ञ किस भगवान के लिए प्रैक्टिस किया जाता था, यानी सुलगव यज्ञ किनके लिए किया जाता था? Option A Vishnu, option B Indra, option C Rudra, option D Varun. तो सही आंसर क्या होगा? Option C. याद रखना है सुलगव यज्ञ भगवान रुद्र के लिए किया जाता था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। याद रखना है सुलगव यज्ञ रुद्र देवता के लिए किया जाता था, ऑप्शन सी। निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से कौन अवेस्ता के देवता अहुर मज़दा से सादृश्य रखता है, यानी संबंध रखता है? आपको बताना है निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से कौन से ऐसे वैदिक देवता हैं जो अवेस्ता के देवता अहुर मज़दा से संबंध रखते हैं? Option A Indra, option B Varun, option C Rudra, option D Vishnu. तो आपका सही आंसर हो जाएगा वरुण, ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखना है कि वरुण देवता अवेस्ता के देवता अहुर मज़दा से संबंध रखते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वरुण, याद रखेंगे। ऋग्वेद के वंशमंडल प्रायः किसके मंत्र से आरंभ होते हैं? आंसर करेंगे ऋग्वेद के वंशमंडल प्रायः किसके मंत्र से आरंभ होते हैं? Option A Agni, option B Indra, option C Mitra, option D Sun. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अग्नि। ऋग्वेद के, याद रखना है ऋग्वेद के वंशमंडल प्रायः अग्नि देवता के मंत्र से प्रारंभ होते हैं। आंसर ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे।
उत्तर वैदिक युग उत्तरी बिहार के आर्यीकरण का श्रेय किसे माना जाता है? आंसर करेंगे उत्तर वैदिक युग उत्तरी बिहार के आर्यीकरण का श्रेय किसे जाता है? Option A Videha Madhav, option B Indra, option C Madras, option D Agni. तो फटाफट क्लास को शेयर करें और इस सवाल का आंसर करेंगे तो आंसर हो जाएगा option number A Videha Madhav. याद रखेंगे उत्तर वैदिक युग उत्तरी बिहार के आर्यीकरण का श्रेय विदेह माधव को जाता है। उत्तर वैदिक युग उत्तरी बिहार के आर्यीकरण का श्रेय विदेह माधव को जाता है, ऑप्शन ए याद रखेंगे। किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यीकरण किया था, उन्हें आर्य बनाया? तो आंसर करेंगे किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया, उन्हें आर्य बनाया? Option A Vishwamitra, option B Agastya, option C Vashishtha, option D Sambhar. Important सवाल है ये। तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऋषि अगस्त्य। याद रखेंगे कि दक्षिण भारत का आर्यीकरण किनके द्वारा किया गया था? तो दक्षिण भारत का आर्यीकरण ऋषि अगस्त्य के द्वारा किया गया था। ठीक है, दक्षिण भारत का आर्यीकरण किसने किया था? तो दक्षिण भारत का आर्यीकरण ऋषि अगस्त्य के द्वारा किया गया था। Answer option number B. उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी करों का संग्राहक होता था? उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी करों का संग्राहक होता था? Option A Akshavap, option B Bhagdudh, option C Palagal, option D Sanghitri. तो आंसर करना है उत्तर वैदिक काल में कौन सा अधिकारी करों का संग्राहक होता था? उत्तर वैदिक काल में कौन सा अधिकारी करों का संग्राहक होता था? तो याद रखना है भाग दूध, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। तो सेशन को फटाफट शेयर कर दें, बहुत सारे सवाल, इंपॉर्टेंट सवाल आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। उत्तर वैदिक काल को किस काल सीमा के अंतर्गत रखते हैं? उत्तर वैदिक काल को किस काल सीमा के अंतर्गत रखते हैं, यानी उत्तर वैदिक काल का समय आपको बताना है। ऑप्शन ए 2000 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व, ऑप्शन बी 1000 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व, ऑप्शन सी 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व, ऑप्शन डी 1200 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व। तो उत्तर वैदिक काल के सीमा के बारे में आपको बताना है, उत्तर वैदिक काल का टाइम पीरियड कहां से कहां तक था यह आप बताएंगे। तो आपका आंसर क्या होगा? उत्तर वैदिक काल 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक था। तो याद रखेंगे उत्तर वैदिक काल को हम लोग 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व के अंतर्गत रखते हैं, ऑप्शन नंबर सी।
उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? आंसर करेंगे उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? Option A Anga Magadh, option B Kausal Videha, option C Kuru Panchal, option D Matsya और सूरसेन। तो फटाफट आंसर करें, उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? तो आंसर हो जाएगा कुरु और पंचाल। उत्तर वैदिक काल में कुरु और पंचाल महाजनपद को आर्य संस्कृति का धुरी समझा जाता था, याद रखेंगे। आंसर हो जाएगा कुरु और पांचाल, ठीक है, महाजनपद। और कुरु महाजनपद की राजधानी कौन थी? तो याद रखना है कुरु महाजनपद की राजधानी थी इंद्रप्रस्थ। पूछता है कि कुरु महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? कुरु महाजनपद की राजधानी थी इंद्रप्रस्थ, याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा पांचाल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो पांचाल महाजनपद की राजधानी अहिच छत्र थी, याद रखेंगे, पांचाल महाजनपद की राजधानी अहिच छत्र थी। अंग महाजनपद की राजधानी चंपा थी। मगध महाजनपद की राजधानी राजगृह या गिरिव्रज थी। तो अंग महाजनपद की राजधानी चंपा, मगध महाजनपद की राजधानी गिरिव्रज या राजगृह, याद रखेंगे। वत्स महाजनपद की राजधानी कौशाम्बी, याद रखेंगे, वत्स महाजनपद की राजधानी कौशाम्बी थी। कौशल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती थी, कौशल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती थी। इंपॉर्टेंट है, पूछता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। मत्स्य महाजनपद की राजधानी विराटनगर थी, मत्स्य महाजनपद की राजधानी विराटनगर थी। और सुरसेन महाजनपद की राजधानी मथुरा थी, याद रखेंगे। गांधार महाजनपद की राजधानी तक्षशिला थी, गांधार महाजनपद की राजधानी तक्षशिला थी, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक पदाधिकारी उत्तर वैदिक काल में रत्नियों की सूची में सम्मिलित नहीं था? इनमें से कौन सा एक पदाधिकारी उत्तर वैदिक काल में रत्नियों की सूची में सम्मिलित नहीं था? Option A Gramani, option B Mahishi, option C Asthapati, option D Suta. तो सही आंसर होगा अस्थपति, ऑप्शन नंबर सी। अछूत की अवधारणा किस काल में उद्गृत हुई? यानी अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से किस काल में विकसित हुआ, आपको बताना है। अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से किस काल में उद्गृत हुई? ऑप्शन ए ऋग्वैदिक काल, ऑप्शन बी उत्तर वैदिक काल, ऑप्शन सी उत्तर गुप्त काल में, ऑप्शन डी धर्म शास्त्रों के समय में। ठीक है, तो अछूत का जो अवधारणा है, अनटचेबिलिटी का जो कॉन्सेप्ट है, ये आपको बताना है किस काल के दौरान इंट्रोड्यूस किया गया था। तो सही आंसर होगा उत्तर वैदिक काल में। ठीक है, तो अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उत्तर वैदिक काल में उद्गृत हुई थी, आंसर ऑप्शन नंबर बी। तो अछूत की अवधारणा उत्तर वैदिक काल में इंट्रोड्यूस हुआ था, ऑप्शन नंबर बी।
ऋग्वेद में प्रयुक्त सीता शब्द का अर्थ निर्धारित कीजिए। ऋग्वेद में प्रयुक्त सीता शब्द का अर्थ क्या था यह आपको बताना है। ऑप्शन ए पृथ्वी की उर्वरा उर्वरा देवी, ऑप्शन बी राजा जनक की पुत्री, ऑप्शन सी ज्योति हुई ज्योति हुई, ठीक है यहां पे पुत्री होगा, ऑप्शन सी है ज्योति हुई खेत और ऑप्शन डी है हल रेखा। ठीक है, तो आपको बताना है कि सीता शब्द का अर्थ क्या है, ऋग्वेद में प्रयुक्त सीता शब्द का अर्थ क्या था। तो सही आंसर क्या होगा? ज्योति हुई खेत, ऑप्शन नंबर सी याद रखना है, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यूप क्या है? आपको बताना यूप क्या था। ऑप्शन ए याज्ञिक स्तंभ, ऑप्शन बी पाषाण स्तंभ, ऑप्शन सी विजय स्तंभ, ऑप्शन डी अश्वमेघ स्तंभ। तो यूप क्या था आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? यूप क्या था? यज्ञ याज्ञिक स्तंभ। यूप क्या था? याज्ञिक स्तंभ, ऑप्शन नंबर ए। होता क्या होता है? आपको बताना है होता क्या है, होता क्या है। ऑप्शन ए ऋग्वेद में देवों का आह्वान करने वाले, ऑप्शन बी ऋग्वेद में यज्ञ करने वाले, ऑप्शन सी उपासना करने वाले, ऑप्शन डी ऋग्वेद कालीन ऋषियों को। तो आपको बताना है होता किसे कहा जाता था। तो इंपॉर्टेंट सवाल है। आप जानते हैं कि ऋग्वेद में देवों का आह्वान करने वालों को होता कहा गया है, तो आंसर हो जाएगा ऋग्वेद में देवों का आह्वान करने वालों को होता कहा गया है, आंसर ऑप्शन नंबर ए। वैदिक कर्म वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध है। वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध किससे है? Option A Yajurveda, option B sorry option A Rigveda, option B Yajurveda, option C Samaveda, option D Atharvaveda. तो वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध किससे है आपको बताना है। वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध है ऋग्वेद से, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध किससे है? तो याद रखेंगे ऋग्वेद से। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? ऑप्शन ए श्रेष्ठ, ऑप्शन बी विद्वान, ऑप्शन सी पुरोहित, ऑप्शन डी योद्धा। तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है आपको बताना है। ठीक है, तो आंसर करें आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है। तो याद रखेंगे आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है श्रेष्ठ। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ, ऑप्शन नंबर ए। अधर्व्यू का अर्थ है, आपको बताना है अधर्व्यू का अर्थ क्या था। ऑप्शन ए धार्मिक मामलों में राजा का सलाहकार, ऑप्शन बी यज्ञ करने वाले पुरोहित, ऑप्शन सी यज्ञ के अवसर पर ऋचा पाठ करने वाले पुरोहित, ऑप्शन डी राजा का शिक्षक। तो अधर्व्यू का अर्थ क्या था यह आपको बताना है। The meaning of Adhvaryu was, Adhvaryu का अर्थ क्या था आपको बताना है। तो अधर्व्यू का अर्थ था यज्ञ करने वाला पुरोहित, ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखेंगे यज्ञ करने वाले पुरोहित को अधर्व्यू कहा जाता था, ऑप्शन बी।
अगला सवाल, ब्राह्मण क्या है? ऑप्शन ए कृषि प्रथाओं तथा पद्धतियों पर विस्तृत प्रबंध, ऑप्शन बी बलि संबंधी अनुष्ठानों पर पाठ, ऑप्शन सी शासकों के लिए प्रशासक शासकों के लिए प्रशासन को संगठित करने के दिशा निर्देश, ऑप्शन डी आरण्यक के साथ संलग्न व्याख्याएं जो दर्शन संबंधी प्रश्नों से संबंध रखते हैं। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी ब्राह्मण क्या है, तो याद रखना है, पूछेगा ब्राह्मण क्या है तो आंसर हो जाएगा आरण्यक के साथ संलग्न व्याख्याएं जो दर्शन संबंधी प्रश्नों से संबंध रखती हैं। Answer option number D. भाग और बलि क्या है? आंसर करें भाग और बलि क्या है? ऑप्शन ए शासकीय विभाग, ऑप्शन बी धार्मिक अनुष्ठान, ऑप्शन सी सैनिक विभाग, ऑप्शन डी राजस्व के साधन। तो भाग और बलि क्या थे ये आपको बताना है। तो भाग और बलि क्या थे? तो ऑप्शन नंबर डी राजस्व के साधन। भाग और बलि क्या थे? सोर्स ऑफ रिवेन्यू, राजस्व के साधन थे। भाग और बलि राजस्व के साधन, source of revenue, option D. वैदिक काल में बलि शब्द का क्या अर्थ है? वैदिक काल में बलि शब्द का क्या अर्थ है आपको बताना है। ऑप्शन ए बलिदान, ऑप्शन बी बैल, ऑप्शन सी अनुवांशिक, ऑप्शन डी प्रजा द्वारा शासक को दी गई भेंट। तो वैदिक काल में बलि शब्द का क्या अर्थ है आपको बताना है। तो याद रखना है वैदिक काल में बलि का अर्थ क्या है, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी राजा, याद रखना है प्रजा द्वारा शासक को दी गई भेंट को बलि कहा जाता था। तो वैदिक काल में बलि शब्द का क्या अर्थ है? तो प्रजा द्वारा शासक को दी गई भेंट, ऑप्शन नंबर डी। चित्रित घूसर भांड किस काल के हैं? आंसर करेंगे चित्रित घूसर भांड किस काल से संबंधित हैं? ऑप्शन ए मौर्य काल, ऑप्शन बी बुद्ध काल, ऑप्शन सी सैंधव काल, ऑप्शन डी वैदिक काल। तो चित्रित घूसर भांड भांड किस काल से संबंधित हैं आपको बताना है। तो सही आंसर होगा चित्रित घूसर भांड का संबंध वैदिक काल से है। ठीक है, चित्रित घूसर भांड का संबंध वैदिक काल से है, ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र श्री कृष्ण का वर्णन किया गया है? आंसर करेंगे किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र श्री कृष्ण का वर्णन किया गया है? Option A Mahabharata, option B Chandogya Upanishad, option C Ashtadhyayi, option D Bhagavat Purana. तो फटाफट आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है ये। तो याद रखेंगे छांदोग्य उपनिषद, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र श्री कृष्ण का वर्णन किया गया है? तो याद रखेंगे छांदोग्य उपनिषद, ऑप्शन नंबर बी।
सत्यकाम जाबाली की कथा जो अनब्याही मां होने के लांछन को चुनौती देती है का उल्लेख किस उपनिषद में किया गया है? Option A Chandogya Upanishad, option B Jabala Upanishad, option C Kathopanishad, option D Prashnopanishad. तो सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा option number A Chandogya Upanishad. Answer हो जाएगा Chandogya Upanishad, option number A. प्राचीनतम आपको बताना है the oldest Indian coins are not of before the following period, यानी प्राचीनतम सिक्के निम्नलिखित में से पहले के नहीं हैं। ठीक है, प्राचीनतम यहाँ पे सिक्के कर लीजिएगा, प्राचीनतम सिक्के निम्नांकित में से किस टाइम पीरियड के पहले के नहीं है? ऑप्शन ए सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व, ऑप्शन बी पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व, ऑप्शन सी तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व, ऑप्शन डी दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व। तो याद रखना है प्राचीनतम सिक्के पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से पहले के नहीं है, ऑप्शन बी। सुदास किस वंश के थे? आपको बताना है सुदास किस वंश के थे। ऑप्शन ए भरत वंश, ऑप्शन बी सुदास वंश, ऑप्शन सी कर्णव वंश, ऑप्शन डी सातवाहन वंश। तो सुदास किस वंश के शासक थे? तो सुदास भरत वंश के थे। तो याद रखना है सुदास किस वंश से संबंधित थे? तो सुदास भरत वंश से संबंधित थे, ऑप्शन ए। राजा सुदास भरत वंश से संबंधित थे। निम्नलिखित में से कौन सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? आपको बताना है कि सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है। Option A sitar, option B tabla, option C sarod, option D veena. तो बताना है कि सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है। इंपॉर्टेंट सवाल है ये, सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? तो याद रखना है वीणा। सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? तो वीणा सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है, वीणा। सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? वीणा, ऑप्शन डी याद रखेंगे। उपनिषद के राजा अश्वपति शासक थे। आपको बताना है उपनिषद काल के राजा अश्वपति कहाँ के शासक थे? ऑप्शन ए काशी के, ऑप्शन बी बी केकेय के, ऑप्शन सी पांचाल के, ऑप्शन डी विदेह के। तो आपको बताना है उपनिषद काल के राजा अश्वपति कहाँ के शासक थे? तो अश्वपति केकई के शासक थे। आंसर हो जाएगा option number B, Ashwapati Kekaya के शासक थे, ऑप्शन बी। निम्नलिखित वैदिक शब्दों में कौन सा शब्द कृषि उपकरण का द्योतक नहीं है? आपको बताना इनमें से कौन सा शब्द कृषि उपकरण का द्योतक नहीं है। ऑप्शन ए चरासिनी, ऑप्शन बी लांगल, ऑप्शन सी वृक, ऑप्शन डी सीर।
तो क्या होगा यहाँ पे आंसर? तो याद रखना है इनमें से कृषि उपकरण का द्योतक कौन कौन सा है? तो याद रखना है कि लांगल कृषि उपकरण का द्योतक है, वृक कृषि उपकरण का द्योतक है, सीर कृषि उपकरण का द्योतक है, लेकिन चार सीनी कृषि उपकरण का द्योतक नहीं है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दें, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे क्लास को आप लोग सपोर्ट करें, क्लास को शेयर अवश्य करें। उस जनजाति का नाम बताइए जो ऋग्वैदिक आर्यों के पंचजन से संबंधित नहीं है। आंसर करेंगे उस जनजाति का नाम बताइए जो ऋग्वैदिक आर्यों के पंचजन से संबंधित नहीं है। Option A Yadu, option B Puru, option C Turvas, option D Kikat. तो आपका सही आंसर क्या होगा? किकट, ऑप्शन नंबर डी। तो उस जनजाति का नाम क्या है? किकट, जो ऋग्वैदिक आर्यों के पंचजन से संबंधित नहीं है। आंसर हो जाएगा किकट, ऑप्शन नंबर डी। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? आपको पता होगा कि गायत्री मंत्र का उल्लेख कहाँ पे है? तो गायत्री मंत्र सूर्य देवता, याद रखना है सूर्य देवता सावित्री को समर्पित है गायत्री मंत्र। और गायत्री मंत्र की रचना गुरु गायत्री मंत्र की रचना ऋषि विश्वामित्र जी के द्वारा की गई है, याद रखना है। और अगर पूछे कि गायत्री मंत्र की रचना किसने की है तो ऋषि विश्वामित्र जी के द्वारा गायत्री मंत्र की रचना की गई है। और गायत्री मंत्र का उल्लेख कहाँ पे है? तो गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में मिलता है। ठीक है, तो विश्वामित्र जी के द्वारा रचित गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में मिलता है और गायत्री मंत्र सूर्य देवता सावित्री को समर्पित है, याद रखेंगे। जीव अगला सवाल, जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ने वाले पढ़ाने वाले अध्यापक कहलाते थे। तो आंसर करेंगे जीविकोपार्जन हेतु यानी जीवन चलाने हेतु वेद वेदांग पढ़ाने वाले अध्यापक को क्या कहा जाता था? Option A Acharya, option B Adhvaryu, option C Upadhyay, option D Purohit. तो फटाफट आंसर करेंगे, क्या होगा आंसर? आंसर करें तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ाने वाले अध्यापक को उपाध्याय कहा जाता था, ऑप्शन सी। संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? Option A 10, option B 12, option C 15, option D 16। तो संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो याद रखना है संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो याद रखना है 16। संस्कारों की कुल संख्या 16, ऑप्शन डी।
एकलव्य किस गुरु का स्वघोषित शिष्य था? एकलव्य किस गुरु के स्वघोषित शिष्य था? Option A Bhishma, option B Parshuram, option C Balram, option D Dronacharya. तो सिंपल सा सवाल है, आपको बताना है एकलव्य किस गुरु का स्वघोषित छात्र था, शिष्य था? तो द्रोणाचार्य, ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ऑप्शन नंबर डी द्रोणाचार्य। प्राचीन भारतीय समाज के प्रसंग में निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द शेष तीन के वर्ग का नहीं है? तो आपको बताना है प्राचीन भारतीय समाज के प्रसंग में कौन सा शब्द शेष तीन के वर्ग का नहीं है। ऑप्शन ए कुल, ऑप्शन बी वंश, ऑप्शन सी कोष, ऑप्शन डी गोत्र। तो सिंपल सा समझ में आ रहा होगा, इसका आंसर करें आप क्या होगा? तो सही आंसर होगा कोष। कुल, वंश और गोत्र ये तीनों क्या है, एक जैसा है, ठीक है, मतलब ये जाति को बता रहा है, कुल, वंश, गोत्र, लेकिन कोष जो है अलग है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा चतुष्टय वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई? आपको बताना है इनमें से कौन सी प्रथा चतुष्टय वेद वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई। ऑप्शन ए धर्म अर्थ काम मोक्ष, ऑप्शन बी ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ऑप्शन सी ब्रह्मचर्य गृह गृह गृहस्थाश्रम वानप्रस्थ और संन्यास, ऑप्शन डी इंद्र सूर्य रुद्र और मारुत। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी ब्रह्मचर्य गृहस्थ गृहस्थाश्रम वानप्रस्थ और संन्यास, ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे। सर्ग प्रतिसर्ग वंश मनवंतर और वंशानुचरित संकेतक हैं। ऑप्शन ए वेदों के, ऑप्शन बी पुराणों के, ऑप्शन सी उपनिषद के, ऑप्शन डी सूत्रों के। तो याद रखना है कि सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश और मनवंतर और वंशानुचरित किसके संकेतक हुए हैं? तो पुराणों के संकेतक हैं, ऑप्शन बी। पुराणों की कुल संख्या कितनी है? पुराणों की कुल संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट है ये सवाल। तो पुराणों की कुल संख्या कितनी है? अठारह। पुराणों की कुल संख्या कितनी है? अठारह। ठीक है, आंसर ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किसे भारत का प्रथम विधि निर्माता माना जाता है? आसान क्वेश्चन है, इनमें से किन्हें भारत का पहला विधि निर्माता माना जाता है? Option A Panini, option B Manu, option C Kautilya, option D Kapil. तो आप जानते हैं कि भारत का पहला विधि निर्माता मनु को माना जाता है। ठीक है, भारत का पहला विधि निर्माता मनु को माना जाता है, ऑप्शन बी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे।
अगला सवाल, ऋग्वेद में वर्णित दशराज युद्ध में किसने भाग नहीं लिया था? आपको बताना है ऋग्वेद में वर्णित दशराज युद्ध में किसने भाग नहीं लिया था? Option A Tissu, option B Pakht, option C Vishasin, option D Gandhari. आपको पता होगा कि ऋग्वेद के सातवें मंडल में दशराज युद्ध का वर्णन किया गया है। दशराज युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में किया गया है। दशराज युद्ध परुष्णी यानी रावी नदी के तट पर हुआ था और दशराज युद्ध याद रखना है सुदास और दस जनों के बीच में लड़ा गया था, जिसमें सुदास विजयी हुए थे। तो ऋग्वेद में वर्णित दशराज युद्ध में किसने भाग नहीं लिया था? तो आपका आंसर होगा गांधारी, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, और पूछेगा कि ऋग्वेद में, ऋग्वेद के किस मंडल में दशराज युद्ध का वर्णित वर्णन है? तो ऋग्वेद के सातवें मंडल में। ठीक है, ऋग्वेद के सातवें मंडल में दशराज युद्ध का वर्णन है। ठीक है, ऋग्वेद के सातवें मंडल में दशराज युद्ध का वर्णन है। और दशराज युद्ध जो है कहाँ लड़ा गया था? तो याद रखना है परुष्णी या रावी नदी के तट पर लड़ा गया था दशराज युद्ध। Answer option D. चार पुरुषार्थों का सही क्रम चुनिए। चार पुरुषार्थों का सही क्रम चुनिए। ऑप्शन ए धर्म काम अर्थ मोक्ष, ऑप्शन बी धर्म अर्थ काम मोक्ष, ऑप्शन सी अर्थ काम धर्म मोक्ष, ऑप्शन डी काम अर्थ धर्म मोक्ष। तो इसका सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो याद रखना है कि चार पुरुषार्थों का सही क्रम क्या है? धर्म अर्थ काम मोक्ष, ऑप्शन नंबर बी। प्रसिद्ध सूक्ति, प्रसिद्ध सूक्ति तत्वमसि निम्नलिखित में से एक उपनिषद में मिलता है। आपको बताना है the famous term Tattvamasi is found in which one of the following Upanishad. Option A Chandogya Upanishad, option B Mundaka Mundakopanishad, option C Mandukya Upanishad, option D Ishavasya Ishavasya Upanishad. तो सही आंसर होगा छांदोग्य उपनिषद। ठीक है, तो याद रखना है प्रसिद्ध सूक्ति तत्वमसि छांदोग्य उपनिषद से संबंधित है। Answer option number A. किसको वर्ण संकर समझा जाता था? ऑप्शन ए जारज जन्म, ऑप्शन बी वर्ण व्यवस्था के विरुद्ध विद्रोह, ऑप्शन सी विवाह के लिए वर्ण की सीमाओं का अतिक्रमण, ऑप्शन डी वर्णाश्रम धर्म का समर्थन। तो आंसर करना है किसको वर्ण संकर समझा जाता था। तो आपका सही आंसर क्या होगा? विवाह के लिए वर्ण की सीमाओं का अतिक्रमण, आंसर ऑप्शन नंबर सी। तो वर्ण संकर किसे समझा जाता था? तो विवाह के लिए वर्ण की सीमाओं का अतिक्रमण, ऑप्शन नंबर सी।
द्विज किसे कहा जाता था? आंसर करेंगे द्विज किसे कहा जाता था? ऑप्शन ए ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य, ऑप्शन बी क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ऑप्शन सी ब्राह्मण वैश्य शूद्र, ऑप्शन डी शूद्र क्षत्रिय ब्राह्मण। द्विज यानी दो बार जन्म लेने वाला, तो द्विज किसे कहा जाता था? तो याद रखना है ब्राह्मण क्षत्रिय और वैश्य को द्विज कहा गया है, यानी दो बार जन्म लेने वाला ब्राह्मण क्षत्रिय और वैश्य को द्विज कहा गया है, ऑप्शन ए। स्मृतियों में वर्णित विवाह के किस प्रकार में वर द्वारा कन्या के पिता को एक गौ मिथुन देना पड़ता था? तो आपको बताना है स्मृतियों में वर्णित विवाह के किस एक प्रकार में वर द्वारा कन्या के पिता को एक गौ मिथुन देना पड़ता था। Option A Brahm, option B Dev, option C are Arsh, option D Prajapatya. तो सही आंसर क्या होगा? आर्स, ऑप्शन नंबर सी। तो स्मृतियों में वर्णित विवाह के किस प्रकार में वर द्वारा कन्या के पिता को एक गौ मिथुन देना पड़ता था? तो आर्स आंसर होगा ऑप्शन सी। किस विधि में वर द्वारा वधू के पिता को शुल्क देकर विवाह होता था? आंसर करेंगे किस विधि में वर द्वारा विधु वर द्वारा वधू के पिता को शुल्क देकर विवाह होता था? ऑप्शन ए असुर, ऑप्शन बी आर्य, ऑप्शन सी देव, ऑप्शन डी गंधर्व। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए असुर। असुर विवाह में वर द्वारा वधू के पिता को शुल्क देकर विवाह होता था, ऑप्शन नंबर ए असुर विवाह। वेद त्रयी के अंतर्गत सम्मिलित हैं। आंसर करेंगे वेद त्रयी के अंतर्गत क्या क्या सम्मिलित हैं, फटाफट आंसर करेंगे। Option A Rigveda, Yajurveda, Atharvaveda, option B Rigveda, Yajurveda, Samaveda, option C Rigveda, Samaveda, Atharvaveda, option D Samaveda, Atharvaveda, Yajurveda. तो वेद त्रयी के अंतर्गत क्या सम्मिलित है, वेद त्रयी में क्या क्या सम्मिलित है ये आपको बताना है। तो वेद त्रयी में सम्मिलित है ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जाता है कि वेद त्रयी के अंतर्गत क्या क्या शामिल है, तो वेद त्रयी के अंतर्गत ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद शामिल होता है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से मनुस्मृति का टीकाकार कौन था? मनुस्मृति का टीकाकार कौन था? Option A Asahaya, option B Vishwarup, option C Bhattaswami, option D Medhatithi. तो मनुस्मृति का टीकाकार कौन था? तो याद रखना है मनुस्मृति का टीकाकार थे मेधातिथि, ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे। कोसे शब्द का प्रयोग किया गया है, आंसर करेंगे कोसे शब्द का प्रयोग कहाँ किया गया है, मतलब किस कौसे शब्द का मतलब क्या है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कपास के लिए, ऑप्शन बी जूट के लिए, ऑप्शन सी रेशम के लिए, ऑप्शन डी ऊन के लिए। तो कौसे शब्द का प्रयोग किस वस्तु के लिए किया गया है? तो कौसे शब्द का प्रयोग रेशम के लिए किया गया, तो याद रखेंगे कौसे शब्द का प्रयोग सिल्क रेशम के लिए किया गया, ऑप्शन सी।
निम्नलिखित में से किसने आर्कटिक क्षेत्र को आर्य भाषा भाषियों के मूल स्थान होने के सिद्धांत का प्रतिपादन किया? इंपॉर्टेंट है, किनके द्वारा आर्कटिक क्षेत्र को आर्य भाषा भाषियों के मूल स्थान होने का सिद्धांत दिया गया? Option A Max Muller, option B Edward Meyer, option C Bal Gangadhar Tilak, option D Herzfeld. Answer करेंगे। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक। याद रखेंगे आर्कटिक क्षेत्र को आर्य भाषा भाषियों के मूल स्थान होने का सिद्धांत किसने दिया था? तो बाल गंगाधर तिलक जी का मानना था कि आर्य लोग मूल रूप से आर्कटिक क्षेत्र में निवास करते थे। ठीक है, तो आर्कटिक क्षेत्र को आर्य भाषा भाषियों के मूल स्थान होने का सिद्धांत किसने दिया? तो तिलक जी ने, ऑप्शन नंबर सी। भारोपीय भाषा परिवार की प्राचीनतम भाषा कौन सी है? आंसर करेंगे भारोपीय भाषा परिवार की प्राचीनतम भाषा कौन सी है? Option A Latin, option B ईरानी, option C Greek, option D Sanskrit. तो भारोपीय भाषा परिवार की प्राचीनतम भाषा कौन सी है? तो याद रखना है ग्रीक, ऑप्शन सी। ठीक है, आंसर हो जाएगा ग्रीक। भारोपीय भाषा परिवार की प्राचीनतम भाषा कौन सी है? ग्रीक, याद रखेंगे। क्लासी क्लासिकीय संस्कृत में आर्य शब्द का क्या अर्थ है? आपको बताना है संस्कृत में आर्य शब्द का क्या अर्थ है। ऑप्शन ए ईश्वर में विश्वासी, ऑप्शन बी एक वंशानुगत जाति, ऑप्शन सी विशेष धर्म में विश्वास रखने वाला, ऑप्शन डी एक उत्तम व्यक्ति। तो आपको इसका आंसर करना है, क्या होगा इसका आंसर। तो संस्कृत में आर्य शब्द का अर्थ क्या है? संस्कृत में आर्य शब्द का अर्थ क्या है आपको बताना है। तो संस्कृत में आर्य शब्द का अर्थ है एक श्रेष्ठ व्यक्ति, एक ग्रेट पर्सन, एक उत्तम व्यक्ति, ऑप्शन नंबर डी। किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है? तो किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है? तो वर्ण शब्द का उल्लेख सबसे पहले कहां मिलता है? Option A Rigveda, option B Atharvaveda, option C Samaveda, option D Yajurveda. तो वर्ण शब्द का सबसे पहले उल्लेख कहां मिलता है यह आपको बताना है। तो वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। याद रखेंगे वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। आंसर ऑप्शन ए याद रखेंगे। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? आंसर करेंगे प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? Option A Ganga, option B Brahmaputra, option C Kaveri, option D Parushni. तो दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? तो दसराज युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में है और दसराज का युद्ध परुष्णी या रावी नदी के तट पर लड़ा गया था।
परुष्णी या रावी नदी, ठीक है, परुष्णी या रावी नदी के तट पर लड़ा गया था दस राजाओं का युद्ध, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है। आपको बताना है कि सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है, बहुत पूछा जाता है। ऑप्शन ए ऋग्वेद से, ऑप्शन बी भागवत गीता से, ऑप्शन सी मुंडकोपनिषद से, ऑप्शन डी मत्स्य पुराण से। तो सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? आप जानते हैं कि सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। तो आंसर याद रखेंगे, भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में यज्ञ वेदियों के लिए माप निर्धारित है? आपको बताना है किस ग्रंथ में यज्ञ वेदियों के लिए माप निर्धारित है। Option A Sulva Sutra, option B Grihya Sutra, option C Dharma Sutra, option D Kalpa Sutra. तो आंसर करेंगे यज्ञ वेदियों के लिए माप निर्धारित है किस सूत्र में? तो आंसर होगा सुल्व सूत्र में। याद रखेंगे यज्ञ वेदियों के लिए माप निर्धारित है सुल्व सूत्र में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सुल्व सूत्र में यज्ञ वेदियों के लिए माप निर्धारित है, ऑप्शन ए। वैदिक काल में अस्पृश्यता का आधार था। वैदिक काल में अस्पृश्यता का क्या आधार था? ऑप्शन ए अशुद्धता, ऑप्शन बी व्यवसाय, ऑप्शन सी गरीबी, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आंसर करेंगे वैदिक काल में अस्पृश्यता का आधार क्या था? वैदिक काल में अस्पृश्यता का आधार क्या था? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी व्यवसाय। वैदिक काल में अस्पृश्यता का आधार क्या था? व्यवसाय, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन उपनिषदों में उल्लेखित पांचाल का दार्शनिक नरेश था? आपको बताना है उपनिषद में उल्लेखित पांचाल का दार्शनिक नरेश कौन था? Option A Ajatashatru, option B Brahmadatta, option C Parikshit, option D Pravahan Jabali. तो पांचाल का दार्शनिक, पांचाल के दार्शनिक नरेश कौन थे ये आपको बताना है। तो याद रखेंगे सही आंसर होगा प्रवाहन जाबाली। प्रवाहन जाबाली पांचाल के दार्शनिक नरेश कौन थे? पांचाल के दार्शनिक नरेश कौन थे? Pravahan Jabali, option number D. वैदिक देवमंडल में निम्न में से कौन देव कौन देवता युद्ध का देवता माना जाता है? तो आपको बताना है वैदिक देवमंडल में किस देवता को युद्ध का देवता माना जाता है। Option A Varun, option B Indra, option C Mitra, option D Agni. तो सही आंसर होगा इंद्र। युद्ध का देवता किन्हें माना गया है? इंद्र को, ऑप्शन नंबर बी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दें, बहुत कम बच्चे क्लास में लाइव हैं, तो आप लोग क्लास को सपोर्ट करें। बहुत मेहनत लगता है क्लास बनाने में, तो प्लीज़ आप लोग क्लास को सपोर्ट करें और क्लास का फ़ायदा उठाएं। कोई भी डाउट होगा तो कमेंट भी कीजिए और साथ ही साथ क्लास को सपोर्ट कीजिए। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है? आपको बताना है कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है। ऑप्शन ए ऐतरेय ब्राह्मण, ऑप्शन बी गोपथ ब्राह्मण, ऑप्शन सी शतपथ ब्राह्मण, ऑप्शन डी तैत्तिरीय ब्राह्मण। तो कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है आपको बताना है। तो ऋग्वेद से संबंधित ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? ऐतरेय ब्राह्मण। तो याद रखेंगे ऋग्वेद से संबंधित ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? तो ऋग्वेद से संबंधित ब्राह्मण ग्रंथ है ऐतरेय ब्राह्मण, ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे। ऋग्वेदिक जनसभा जो न्यायिक कार्यों से संबंधित थी, ऋग्वेदिक जनसभा जो न्यायिक कार्यों से संबंधित थी, ऑप्शन ए सभा, ऑप्शन बी समिति, ऑप्शन सी विधाता, ऑप्शन डी उपयुक्त में से सभी। तो आंसर करेंगे ऋग्वेदिक जनसभा, ऋग्वेदिक जनसभा जो न्यायिक कार्यों से संबंधित थी। तो आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सभा। ऋग्वेदिक जनसभा जो न्यायिक कार्यों से संबंधित थी क्या कहा जाता था? सभा, ऑप्शन नंबर ए। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋतु का अर्थ है, ठीक है, भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋतु का अर्थ है ऑप्शन ए प्राकृतिक नियम, ऑप्शन बी कृत्रिम नियम, ऑप्शन सी मानवीय नियम, ऑप्शन डी सामाजिक नियम। तो आंसर करेंगे तो आपका सही आंसर होगा प्राकृतिक नियम, ऑप्शन नंबर ए। तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन है मूलतः, आपको बताना है कि तमसो मा ज्योतिर्गमय शब्द जो है या कथन जो है मूलतः कहां से लिया गया है? ऑप्शन ए उपनिषद से, ऑप्शन बी महाकाव्य से, ऑप्शन सी पुराण से, ऑप्शन डी षड दर्शन से, ऑप्शन ई इनमें से कोई नहीं। तो षडगो मा आपको बताना है तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन कहां से लिया गया है या कहां पे ये मूल रूप से उल्लेखित है, ये आपको बताना है। तो तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन जो है, कथन जो है उपनिषद में उल्लेखित है। तो याद रखेंगे तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन जो है उपनिषद में उल्लेखित है। Answer option number A. किस उपनिषद का शाब्दिक अर्थ सफेद घोड़ा है? आपको बताना है कौन सा ऐसा उपनिषद है जिसका शाब्दिक अर्थ सफेद घोड़ा है। Option A Kathopanishad, option B Chandogya Upanishad, option C Taittiriya Upanishad, option D Ishopanishad. तो आपको आंसर करना है कि कौन सा उपनिषद है जिसका शाब्दिक अर्थ सफेद घोड़ा होता है या सफेद घोड़ा है। तो आपका आंसर क्या होगा?
Answer option number C Taittiriya Upanishad. तो इसको तैत्तिरीय उपनिषद कहते हैं या फिर इसको श्वेताश्वर उपनिषद भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? श्वेताश्वर उपनिषद भी कहा जाता है। तो हो सकता है एग्जाम में आपको तैत्तिरीय उपनिषद दे या फिर हो सकता है कि श्वेताश्वर उपनिषद भी दे। तो याद रखना है कि किस उपनिषद का शाब्दिक अर्थ सफेद घोड़ा होता है। तो याद रखिएगा कि तैत्तिरीय उपनिषद या श्वेताश्वर उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है सफेद घोड़ा, ऑप्शन नंबर सी। किस प्राचीन नगर के अवशेष कुम्हार स्थल से प्राप्त हुए हैं? आंसर करेंगे किस किस प्राचीन नगर के अवशेष कुम्हार स्थल से प्राप्त हुए हैं? Option A Vaishali, option B Pataliputra, option C Kapilavastu, option D Shravasti. तो किस प्राचीन नगर के अवशेष कुम्हार स्थल से प्राप्त हुए हैं आपको बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पाटलिपुत्र। ठीक है, आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र, ऑप्शन नंबर बी। पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? Option A Udayin, option B Ashoka, option C Bimbisara, option D Mahapadmananda. तो पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे आपको बताना है। ठीक है, पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? तो आप जानते हैं, इंपॉर्टेंट सवाल है ये, बहुत बार पूछा भी गया है। तो पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? उदयन। याद रखेंगे उदयन हर्यक वंश के हर्यक वंश के राजा थे उदयन। ठीक है, और उदयन जो थे वो पाटलिपुत्र के संस्थापक थे। अगर आपसे पूछेगा हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? बिंबिसार। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? तो हर्यक वंश का संस्थापक था बिंबिसार। याद रखेंगे हर्यक वंश का संस्थापक था बिंबिसार और बिंबिसार का बेटा था अजातशत्रु। अजातशत्रु ने बिंबिसार की हत्या करके गद्दी प्राप्त की थी, याद रखेंगे। और बिम और और याद रखना अजातशत्रु का बेटा था उदयन, तो उदयन ने अजातशत्रु को मार के गद्दी प्राप्त की थी, इसलिए हर्यक वंश को पितृहंता वंश कहा जाता है। याद रखेंगे कि हर्यक वंश के संस्थापक थे बिंबिसार। बिंबिसार को मारकर उसका बेटा राजा बनता है अजातशत्रु, और अजातशत्रु को मारकर उसका बेटा उदयन राजा बनता है, इसलिए हर्यक वंश को पितृहंता वंश कहा जाता है। और पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? उदयन, ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे। किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को राजधानी के रूप में चयन किया गया? आंसर करेंगे किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को राजधानी के रूप में चयन किया गया? ऑप्शन ए अजातशत्रु द्वारा, ऑप्शन बी कालाशोक द्वारा, ऑप्शन सी उदयन द्वारा, ऑप्शन डी कनिष्क द्वारा। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी उदयन द्वारा। तो याद रखेंगे उदयन ने पाटलिपुत्र को राजधानी के रूप में चयन किया था। ठीक है, आंसर होगा ऑप्शन सी। सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को राजधानी के रूप में चयन किसने किया? उदयन ने, ऑप्शन सी। उदयन हर्यक वंश के राजा थे, याद रखेंगे।
राजगृह का राजकीय चिकित्सक के रूप में जाना जाता जीवक को जिस गुणिक के पुत्र हैं उसका नाम है। आपको बता, आप जानते हैं जीवक के बारे में, आपको पता होगा कि जब महात्मा बुद्ध की तबीयत खराब हो गई थी तो महात्मा बुद्ध की सेवा में बिंबिसार ने राजवैद्य जीवक को भेजा था, है ना। महात्मा बुद्ध की जब तबीयत खराब हो गई थी तो बिंबिसार ने महात्मा बुद्ध की सेवा के लिए राजवैद्य जीवक को भेजा था। तो आपको बताना है कि राजगृह का राजकीय चिकित्सक जीवक जो थे, ठीक है, वह किसके पुत्र थे? ठीक है, जीवक जिस गणिका के पुत्र हैं उनका नाम क्या था, आपको बताना है। Option A Salvati, option B Ramaniya, option C Basant Sena, option D Amrapali. तो सही आंसर होगा सालवती, ऑप्शन नंबर ए। तो याद रखेंगे राजगृह के राजकीय चिकित्सक जीवक जिस गणिका के पुत्र हैं उनका नाम क्या है? Salvati, option number A. तो क्लास को फटाफट आप लोग एक बार शेयर कर दीजिए, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किनके बीच स्थित था? तो प्राचीन नगर तक्षशिला किसके बीच स्थित था, किन किन नदियों के बीच स्थित था तक्षशिला, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए सिंधु और झेलम, ऑप्शन बी झेलम तथा चिनाब, ऑप्शन सी चिनाब तथा रावी, ऑप्शन डी रावी तथा व्यास। तो याद रखेंगे कि तक्षशिला वर्तमान में पाकिस्तान में है और तक्षशिला सिंधु और झेलम नदी के बीच में स्थित था। तक्षशिला सिंधु और झेलम नदी के बीच में स्थित था, याद रखिएगा। अंग का उल्लेख मौर्य पूर्व सर्वप्रथम किसमें मिलता है? Anga is mention in which of the following before Mauryas, before Mauryans. आपको बताना है अंग का उल्लेख मौर्य पूर्व सबसे पहले किसमें मिलता है? ऑप्शन ए ऋग्वेद में, ऑप्शन बी अथर्ववेद में, ऑप्शन सी शतपथ ब्राह्मण में, ऑप्शन डी गोपथ ब्राह्मण में। तो अंग का उल्लेख मौर्य काल से भी पहले कहां पर मिलता है यह आपको बताना है। तो याद रखेंगे अथर्ववेद में, ठीक है। अंग का उल्लेख मौर्य पूर्व अथर्ववेद में मिलता है सबसे पहले, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और अगर पूछे अंग महाजनपद की राजधानी, तो अंग महाजनपद की राजधानी थी चंपा। प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? ऑप्शन ए ईसा पूर्व चौथी शताब्दी, ऑप्शन बी ईसा पूर्व छठी शताब्दी, ऑप्शन सी ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी, ऑप्शन डी ईसा पूर्व पहली शताब्दी। तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी ईसा पूर्व छठी शताब्दी। तो याद रखेंगे प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष ईसा पूर्व छठी शताब्दी में हुआ था, ऑप्शन बी। अजातशत्रु के वंश का नाम क्या था? अजातशत्रु के वंश का नाम क्या था? तो आप जानते हैं अजातशत्रु हर्यक वंश के राजा थे और अजातशत्रु के पिता का नाम था बिंबिसार। अजातशत्रु ने अपने पिता बिंबिसार को मारकर गद्दी प्राप्त की थी, याद रखेंगे। तो अजातशत्रु किस वंश का राजा था? तो अजातशत्रु याद रखना है कि हर्यक वंश के शासक थे अजातशत्रु, ठीक है। हर्यक वंश के शासक थे अजातशत्रु, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। और अजातशत्रु ने अपने पिता की हत्या करके गद्दी प्राप्त की थी, याद रखेंगे, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों के समसामयिक नहीं था? Option A Bimbisara, option B Gautam Buddha, option C Milinda, option D Prasenjit. ठीक है, तो इनमें से कौन एक समकालीन नहीं था ये आपको बताना है। तीन जो थे समकालिक थे, समकालीन थे और एक जो है समकालीन नहीं थे, वो आपको बताना है इनमें से कौन होगा। तो यहाँ याद रखना है मिलिंद। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बाकी बिंबिसार, गौतम बुद्ध और प्रसेनजीत एक ही एक ही काल के थे, तीनों समकालीन थे। तो याद रखना है बिंबिसार, गौतम बुद्ध और प्रसेनजीत समकालीन थे। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मिलिंद। निम्नलिखित में से कौन शेष अन्य के बाद तक जीवित रहा? इनमें से कौन शेष अन्य के बाद तक जीवित रहा? Option A Bimbisara, option B Ajatashatru, option C Devdutt, option D Gautam Buddha. तो सही आंसर क्या होगा? अजातशत्रु, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आंसर क्या होगा? अजातशत्रु, ऑप्शन बी, क्योंकि बिंबिसार का पुत्र था अजातशत्रु। ठीक है, बिंबिसार का पुत्र था अजातशत्रु और काफी और और अजातशत्रु को मारा था इसके पुत्र उदयन ने। ठीक है, तो इन चारों में सबसे बाद तक जीवित कौन रहा था? अजातशत्रु, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम पाटलिपुत्र की अंतःशक्ति को पहचाना जो कालांतर में मगध की राजधानी के रूप में विकसित हुआ? तो आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम पाटलिपुत्र की अंतःशक्ति को पहचाना और आप जानते हैं बाद में मगध की राजधानी के रूप में पाटलिपुत्र विकसित हुआ। तो आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा या बी होगा? आंसर करें तो यहां देखिए आपको याद रखना है कि हर्यक वंश के संस्थापक थे बिंबिसार और बिंबिसार जो थे वो मगध की गद्दी पर कब बैठे थे? 544 ईसा पूर्व में। याद रखना है बिंबिसार बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। इसके बाद बिंबिसार का पुत्र जो है अजातशत्रु शासक बनता है। ठीक है, और अजातशत्रु मगध की गद्दी पर कब बैठा? चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में। याद रखना है अजातशत्रु चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठा था। आपसे पूछा है कि सबसे पहले पाटलिपुत्र की अंतःशक्ति को किसने पहचाना जो बाद में जाकर मगध की राजधानी के रूप में विकसित हुआ? तो याद रखना है आंसर होगा अजातशत्रु, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, यहाँ आंसर क्या होगा? अजातशत्रु, क्योंकि पहले अजातशत्रु ने ही सर्वप्रथम पाटलिपुत्र पे शासन किया था, उसके बाद उदयन ने किया, उदयन ने अपने सिरे से पाटलिपुत्र को स्थापित किया था, है ना। तो आंसर क्या होगा अपना ऑप्शन नंबर बी। मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता का विस्तार निम्न में से किसके शासनकाल में हुआ? मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता का विस्तार किसके शासनकाल के दौरान हुआ? Option A Bimbisara, option B Ajatashatru, option C उदयन होगा यहाँ पे, ऑप्शन डी शिशुनाग। तो आपको इसका आंसर करना है, तो सही आंसर होगा शिशुनाग। ठीक है, तो मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता का विस्तार शिशुनाग के शासनकाल में हुआ था, आंसर ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, हर्यक वंश के अंतिम राजा कौन थे? हर्यक वंश के अंतिम राजा थे उदायन का पुत्र नागदशक। याद रखेंगे, हर्यक वंश का अंतिम राजा था उदायन का बेटा नागदशक, और नागदशक को शिशुनाग ने मार दिया था और शिशुनाग ने शिशुनाग वंश की स्थापना की थी, याद रखेंगे। ठीक है, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं स्वयं इसी कारण वश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? तो पढ़ा ही चुके हैं आपको कि मगध का कौन सा ऐसा शासक है जिसने अपने गद्दी प्राप्त करने के लिए अपने पिता को मारा, बाद में उसके पुत्र ने उसे मार दिया। ठीक है, और इसी वजह से इसे हर्यक वंश भी कहा जाता है। तो आंसर क्या होगा? अजात शत्रु। अजात शत्रु ने अपने पिता बिंबिसार को मार दिया था, तो बिंबिसार को मार के अजात शत्रु राजा बना और अजात शत्रु को मार के फिर उसका बेटा उदयन राजा बन गया। तो आंसर क्या होगा? अजात शत्रु। ठीक है, तो मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की और स्वयं इसी कारणवश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? अजात शत्रु, ऑप्शन बी। मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? आपको बताना है मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन थी। ठीक है, मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन थी? तो सही आंसर होगा राजगृह या गिरिव्रज। याद रखेंगे मगध महाजनपद की राजधानी थी राजगृह या गिरिव्रज, ऑप्शन नंबर सी। अजातशत्रु के पूर्वी भारत पर मगध का आधिपत्य लिए निम्नलिखित में से किस किस स्थापित करने के गणराज्य के साथ 16 वर्षों तक युद्ध किया? किससे 16 वर्षों तक युद्ध किया? अजातशत्रु ने पूर्वी भारत पर मगध का आधिपत्य स्थापित करने के लिए, अजातशत्रु ने पूर्वी भारत पर मगध का आधिपत्य स्थापित करने के लिए, ठीक है, किसके साथ 16 वर्षों तक युद्ध किया था, यह आपको बताना है। तो आंसर क्या होगा? वैशाली के लिच्छवी के साथ। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। मगध का कौन सा सम्राट अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट है ये सवाल। मगध का कौन सा सम्राट अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता है? Option A Bindusara, option B Ajatashatru, option C Kalashoka, option D Mahapadmananda. याद रखेंगे महापद्मनंद को अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा, महापद्मनंद को अपरो परशुराम के नाम से भी जाना जाता है, ऑप्शन डी। अजातशत्रु के उत्तराधिकारी दशक का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो आपको बताना है अजातशत्रु के उत्तराधिकारी दशक का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो सही आंसर होगा परिशिष्ट पवन, परिशिष्ट पर्वन, ऑप्शन नंबर बी। नंद राज्य का संस्थापक कौन था? नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो आप जानते हैं नंद वंश के संस्थापक थे महापद्मनंद। नंद वंश के संस्थापक कौन थे? महापद्मनंद, ऑप्शन बी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कीजिए, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे।
निम्नलिखित में से कौन एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा? आपको बताना इनमें से कौन मगध साम्राज्य की राजधानी कभी भी नहीं रहा। तो गिरी वज्र था, राजगृह भी था, पाटलिपुत्र भी था, लेकिन कौशाम्बी नहीं था। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। ठीक है, तो मगध की मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा कौशाम्बी, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, कौशाम्बी वत्स की राजधानी थी, याद रखेंगे वत्स महाजनपद की राजधानी कौशाम्बी थी। कौन सा स्थान कौन सा स्थान कौन सा स्थान येदियों का टकसाल केंद्र था? कौन सा स्थान येदियों का टकसाल केंद्र था? Option A Bayana, option B Rohtak, option C Bareilly, option D Mathura. तो कौन सा स्थान योधियों का टकसाल केंद्र था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रोहतक। आंसर होगा ऑप्शन बी रोहतक। योधेय सिक्कों पर किस देवता का अंकन मिलता है? आंसर करेंगे योधेय सिक्कों पर किस देवता का चित्र अंकित था? योधेय सिक्कों पर किस देवता का चित्र अंकित था? तो याद रखना है कार्तिकेय। ठीक है, योधेय सिक्कों पर किस देवता का चित्र अंकित था? Kartikeya, option number D. निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी शताब्दी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था? तो आपको बताना है भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य प्रारंभ में कौन सा था? तो आसान सवाल है और इंपॉर्टेंट भी है, कंबोज। ठीक है, याद रखेंगे कि ईसा पूर्व छठी शताब्दी में ईसा पूर्व छठी शताब्दी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य कौन था? कंबोज, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। ठीक है, तो क्लास को फटाफट, सॉरी आंसर होगा option number C Kashi. Class को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। यहां पे लिखा है काशी, याद रखना है। पूछेगा ईसा पूर्व छठी शताब्दी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य कौन था? काशी, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, काशी याद रखना है, आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? ऑप्शन ए वृत्ताकार, ऑप्शन बी अर्धचंद्राकार, ऑप्शन सी त्रिभुजाकार, ऑप्शन डी आयताकार। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी अर्धचंद्राकार। तो याद रखेंगे प्राचीन श्रावस्ती नगर का विन्यास अर्धचंद्राकार आकार का है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, और श्रावस्ती किसकी राजधानी थी? तो कौशल महाजनपद की राजधानी थी श्रावस्ती। कौशल महाजनपद की राजधानी थी श्रावस्ती, याद रखिएगा। प्राचीन भारतीय सिक्के निम्नांकित से पहले का नहीं है। प्राचीन भारतीय सिक्के निम्नलिखित में से किससे पहले का नहीं है? तो आप पढ़ चुके हैं, आंसर होगा पांचवी शताब्दी पूर्व से पहले के नहीं है, ऑप्शन नंबर बी।
छठी शताब्दी ईसा पूर्व सुक्तमती राजधानी थी। आपको बताना है सुक्तिमती किसकी राजधानी थी या शक्तिमती किसकी राजधानी थी, तो आंसर करेंगे, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चेदी महाजनपद। चेदी महाजनपद की राजधानी थी शक्तिमती। ठीक है, चेदी महाजनपद की राजधानी थी शक्तिमती। पांचाल की पांचाल महाजनपद की राजधानी थी अहिछत्र, याद रखना है, पांचाल महाजनपद की राजधानी थी अहिछत्र। कुरु महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो कुरु महाजनपद की राजधानी थी इंद्रप्रस्थ। चेदी महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो चेदी महाजनपद की राजधानी थी शक्तिमती। और अवंती महाजनपद की राजधानी क्या थी? पता होगा तो बताएंगे। अवंती महाजनपद की राजधानी थी उज्जैन। अवंती महाजनपद की राजधानी थी उज्जैन या महिष्मती, याद रखिएगा। ठीक है, तो शक्तिमती राजधानी थी चेदी महाजनपद की, आंसर ऑप्शन नंबर सी। चेदी महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो याद रखेंगे चेदी महाजनपद की राजधानी क्या थी, ठीक है, तो शक्तिमती आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। इसको हम लोग यहां पे लिखा है, आपको याद रखना है। सौथीवती भी कहा जाता है, सौथीवती या सौथीवती या शक्तिमती। ठीक है, तो याद रखेंगे चेदी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो चेदी महाजनपद की राजधानी शक्तिमती या सौथीवती थी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा। ठीक है, तो इतना ही सवाल था। उम्मीद करेंगे क्लास अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। साथ ही साथ किसी भी टॉपिक में आपको डाउट होगा तो आप लोग कमेंट अवश्य करेंगे और साथ ही साथ क्लास में रेगुलर रहिएगा और क्लास को सपोर्ट कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय बीएसए, धन्यवाद।